चलिए भाई गुड इवनिंग। चलिए वेरी गुड इवनिंग। आ गए आप सभी लोग? बताएं, अपना जो क्लास है ना प्लांट ब्रीडिंग की क्लास इसके बाद होगी, है ना। प्लांट ब्रीडिंग जो क्लास होगी उसके इस लेक्चर के बाद होगी, है ना। अभी हॉर्टिकल्चर को जब तक होल्ड पर रखते हैं जब तक प्लांट ब्रीडिंग पूरी नहीं होती। तीन लेक्चर कैसे चलेंगे यार। अभी जो लेक्चर चलेगा छह से लेकर अपना सात पच्चीस सात तीस तक, है ना। ये जो लेक्चर चलेगा जेनेटिक्स का, ओके, ये जेनेटिक्स का चलेगा। फिर अपना आ, थोड़ा ब्रेक के बाद अगला जो लेक्चर होगा अपना प्लांट ब्रीडिंग का होगा। थोड़ा भी अभी हॉर्टिकल्चर को थोड़ा अपन होल्ड पर कर देते हैं। जैसे ही ब्रीडिंग कंप्लीट होगी लगभग सात आठ दिन में पूरी हो जाएगी, तो इसके बाद हॉर्टिकल्चर चालू हो जाएगा वापस, ठीक है। चलिए तो सभी भाई इंग्लिश वालों को देखो, एक तो जेनेटिक्स नया लेक्चर चल रहा है आपको, है ना, इंग्लिश मीडियम में, साथ में ब्रीडिंग भी पढ़ते चलना है जो पहले से चल रहा है। चलिए नया टॉपिक स्टार्ट होगा ब्रीडिंग में भी आज, स्टार्ट करें। आ गए आप सभी लोग, स्टार्ट करें हम, बताइए स्टार्ट करें। आ गए आप सभी लोग, बताएं। चलिए स्टार्ट करते हैं ना, एक मिनट, आप सभी लोग जुड़ जाइए फिर हम स्टार्ट कर देते हैं।
चलिए तो बात करते हैं अपन जेनेटिक्स की। आज का हमारा जो लेक्चर है वो क्या है, जेनेटिक्स, है ना। तो जेनेटिक्स एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन आता है और एग्रीकल्चर वालों को क्या होती है, जेनेटिक्स थोड़ी दिक्कत आती है, थोड़ी दिक्कत आती है जेनेटिक्स ब्रीडिंग के अंदर। तो ये जो सब्जेक्ट है आपके बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, इस बात की मेरी आपकी गारंटी है। ये दोनों सब्जेक्ट जो है इतने स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे कि इनसे आने वाला हर क्वेश्चन जो है आप बना पाओगे, कैसा भी पेपर आ जाए आपका जेनेटिक्स का, ब्रीडिंग का कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा कभी भी। चलिए स्टार्ट करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि भैया जेनेटिक्स क्या होती है, ठीक है ना। आपसे हमेशा क्या पूछेंगे, जेनेटिक्स क्या है, जेनेटिक की जो टर्मिनोलॉजी की जेनेटिक्स क्या होती है। तो देखो जेनेटिक्स का मतलब ये होता है कि हम हेरिडिटी और वेरिएशन जो होता है, हेरिडिटी क्या होती है और वेरिएशन क्या है, इन दोनों की स्टडी को क्या बोलते हैं हम, जेनेटिक्स। किस किस की स्टडी को, तो हेरिडिटी एंड वेरिएशन की स्टडी को क्या बोलते हैं हम, जेनेटिक्स कहते हैं ना। जेनेटिक्स का मतलब क्या है, तो जेनेटिक्स का मतलब होता है भाई हेरिडिटी एंड वेरिएशन। किस किस की स्टडी को, हेरिडिटी एंड वेरिएशन की स्टडी को, ठीक है। इन दोनों की स्टडी को हम क्या बोलते हैं बताओ, तो जेनेटिक्स कहते हैं। इन दोनों का अध्ययन करना, किस किस का अध्ययन करना, हेरिडिटी का और वेरिएशन की स्टडी करना, इसे हम क्या कहते हैं, तो इसे हम जेनेटिक्स कहते हैं। अब अगला क्वेश्चन ये कि सर हेरिडिटी क्या है और वेरिएशन क्या होते हैं, हेरिडिटी क्या है और वेरिएशन क्या होते हैं, अगला इंपॉर्टेंट चीज है बिल्कुल। तो देखो हेरिडिटी का मतलब होता है कि कैरेक्टर का एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर होना। हेरिडिटी वर्ड का मतलब ये होता है कि कैरेक्टर का वन जनरेशन से दूसरी जनरेशन में क्या होना, ट्रांसफर होना, या सुनो, या फिर हम ये कह सकते हैं कि पेरेंट से उनकी संतानों में ऑफस्प्रिंग के अंदर कैरेक्टर का ट्रांसफर होना, उसे हम हेरिडिटी कहते हैं। हेरिडिटी का मतलब क्या होता है, हेरिडिटी का मतलब होता है कि भाई ये ट्रांसमिशन ऑफ कैरेक्टर, ठीक है, कैरेक्टर का वन जनरेशन से सेकंड जनरेशन में ट्रांसफर होना क्या कहलाता है, हेरिडिटी कहलाता है। तो ट्रांसमिशन ऑफ कैरेक्टर, ठीक है ना, कैरेक्टर का transmission of character, character from one generation, from one generation to next generation, yes, one generation to next generation. या फिर ऐसे लिख सकते हैं ना हम, कैसे कि भाई फादर से है ना ऑफ स्प्रिंग में ट्रांसफर होना, या फिर पेरेंट से उसकी ऑफ स्प्रिंग में ट्रांसफर होना, पेरेंट से उनकी प्रोजेनी के अंदर ट्रांसफर होना, उसी ही क्या कहते हैं हम, इसे हम हेरिडिटी कहते हैं। कि कैरेक्टर का उनके पेरेंट्स जो होते हैं ना, माता पिता, पेरेंट्स से उनकी संतानों के अंदर, प्रोजेनी के अंदर कैरेक्टर का ट्रांसफर होना क्या कहलाता है, ये कहलाता है हमारा हेरिडिटी। क्लियर है, क्या कहलाता है, हेरिडिटी कहलाता है। क्या बात समझ में आ रही है सभी को, क्या कहलाता है, हेरिडिटी। क्लियर, आपको समझ में आ गया कि कैरेक्टर का एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में क्या होना, ट्रांसफर होना, उसे हम हेरिडिटी कहते हैं। अब अगला वर्ड हमने यहाँ पर लिखा था वेरिएशन क्या है। अगला वर्ड हमने यहाँ पर लिखा था कि इन दोनों की स्टडी को तो हम जेनेटिक्स कहते हैं। किस किस की स्टडी को, हेरिडिटी एंड वेरिएशन, इन दोनों की स्टडी को हम जेनेटिक्स कहते हैं, बिल्कुल कहते हैं। तो जो वेरिएशन वर्ड होता है ना, वेरिएशन, क्लियर, कौन सा वर्ड, वेरिएशन, ये जो वेरिएशन वर्ड का मतलब क्या है, ठीक है। तो वेरिएशन मतलब क्या होता है, देखो हम सभी जैसे आप देखोगे हम सभी इंसान हैं, बिल्कुल हैं, हम सबकी जो शकल है एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट होती है, बिल्कुल अलग अलग होती है, हाँ या ना। हम सबकी जो एक दूसरे से शकल आप देखोगे ना बिल्कुल अलग अलग है, सब जितने इंसान है दुनिया में क्यों है, हम सभी एक ही स्पीसीज के मेंबर हैं। हम सभी कौन सी स्पीसीज के मेंबर हैं, हम सभी होमोसेपियंस के मेंबर हैं। यस, हमारा साइंटिफिक नेम क्या है, होमोसेपियंस होता है। तो हम सभी सेपियंस स्पीसीज के मेंबर्स हैं, लेकिन हमारी सबकी जो शकल आप देखोगे डिफरेंस है, मतलब कुछ ना कुछ डिफरेंसेस हैं, सभी के अंदर कुछ ना कुछ डिफरेंसेस पाए जाते हैं। इन्हीं डिफरेंसेस को क्या बोलते हैं, वेरिएशन कहते हैं, ठीक है ना। The differences found between the members of same species, एक ही जाति के जो सदस्य होते हैं, एक ही जाति के एक ही स्पीसीज के जो मेंबर्स होते हैं, उनके बीच में जो वेरिएशंस आपको प्रेजेंट होंगे, उन्हीं जो डिफरेंसेस क्रिएट होते हैं, डिफरेंसेस प्रेजेंट होते हैं, उन्हीं हम क्या कहते हैं, वेरिएशन कहते हैं। क्लियर है? तो वेरिएशन का मतलब क्या है आपको समझ में आया कि भाई वेरिएशन का मतलब क्या होता है? यस और नो? आपके समझ आया होगा वेरिएशन का मतलब क्या होता है। वेरिएशन वर्ड का मतलब क्या है कि भाई एक ही स्पीसीज के मेंबर्स के बीच में जो डिफरेंसेस प्रेजेंट होते हैं, उन्हीं डिफरेंसेस को हम क्या कहते हैं, वेरिएशंस कहते हैं। क्लियर है? यस और नो? देखो यहाँ पर वेरिएशंस का मतलब हमने अभी जेनेटिक्स की टर्म पढ़ी कि collectively study of heredity and variation को हम जेनेटिक्स कहते हैं। हेरिडिटी का मतलब transmission of character from genetic character from parent to offspring. अब देखो variation, individuals of the same species have some differences, these are called is the variation. लिखा है कि भाई एक ही स्पीसीज के मेंबर्स के बीच में जो डिफरेंसेस होते हैं, differences present between the members of same species, या जो इंडिविजुअल के अंदर ऐसे मेरी शक्ल अलग है, आपकी अलग है, इसकी अलग है, सबकी जो है चेहरा आप देखोगे अंतर होता है। तो जो डिफरेंसेस हैं एक ही स्पीसीज के मेंबर्स के बीच में जो अंतर पाए जाते हैं उन्हीं को हम वेरिएशंस कहते हैं। क्या बोलते हैं उन्हें हम? वेरिएशंस कहते हैं। क्लियर? क्या बोलते हैं उन्हें हम? वेरिएशंस कहते हैं। Father of genetic term is given by, तो जेनेटिक्स टर्म किसके द्वारा दी गई थी? डब्ल्यू बेटसन ने दी थी। यहाँ तक आपको क्लियर होगा सब कुछ, यहाँ तक क्लियर है सभी को? अब मैंने आपको बताया कि वेरिएशन क्या है कि एक ही स्पीसीज के मेंबर्स के बीच में जो डिफरेंसेस प्रेजेंट होते हैं उन्हीं डिफरेंसेस को हम क्या कहते हैं, तो उन्हीं डिफरेंसेस को हम क्या कहते हैं, वेरिएशन कहते हैं। क्लियर यहाँ तक सभी को? या सुनो, क्या सर वेरिएशन अगर एक है ना, एक मेंबर में अगर वेरिएशंस हैं, क्या वो नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर होंगे? यस और नो? क्या जो वेरिएशन है हेरिडिटी के साथ ट्रांसफर होते हैं क्या? ये जो वेरिएशंस आ गए भाई, पेरेंट के अंदर कोई वेरिएशन आ गया है ना, अंतर आ गया, क्या वो वेरिएशन नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर हो गया? देखो वेरिएशन अगेन टू टाइप होता है। वेरिएशन कितने टाइप्स है? टू टाइप्स का। एक होता है भाई सोमेटिक वेरिएशन और एक होता है, ठीक है, कौन सा, जर्मिनल वेरिएशन। कितने टाइप का वेरिएशन होगा? तो वेरिएशन अगेन टू टाइप का होगा। पहले यहाँ तक बताया, आपको समझ आया सभी को? हाँ ना? क्या यहाँ तक क्लियर है सभी को?
यस और नो, क्लियर है यहाँ तक सभी को? अब वेरिएशन देखिए, वेरिएशन जो है अगेन टू टाइप का है। एक है सोमैटिक वेरिएशन। क्या है? Somatic variation. अब ये सर सोमैटिक वेरिएशन क्या होते हैं? सोमैटिक वेरिएशन और सेकंड वन इज अ, ठीक है, कौन सा होता है? जर्मिनल वेरिएशन। कौन सा होता है? जर्मिनल वेरिएशन। क्लियर है? दो टाइप के वेरिएशन होते हैं, सोमैटिक वेरिएशन और जर्मिनल वेरिएशन। सोमैटिक वेरिएशन वो होते हैं जो सोमैटिक सेल्स में क्रिएट होते हैं, हाँ या ना? ऐसे variation present in the somatic cell, जो सोमैटिक सेल्स के अंदर प्रेजेंट होंगे उन्हें हम सोमैटिक वेरिएशन बोलेंगे या सुनो क्या बोलेंगे भाई? ऐसे वेरिएशन जो सोमैटिक सेल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं उन्हें हम सोमैटिक वेरिएशन कहते हैं कि नहीं? बिल्कुल। Present in somatic cell, present in somatic cell, ऐसे वेरिएशन जो सोमैटिक सेल के अंदर, या फिर हम ऐसे कहें वेजिटेटिव सेल, एक ही बात है, वेजिटेटिव सेल का हो या सोमैटिक सेल, इसमें प्रेजेंट होते हैं तो इसे हम सोमैटिक वेरिएशन। क्या सोमैटिक सेल्स के अंदर कोई वेरिएशन है, क्या वो नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर होगा? नहीं होता। कोई भी सोमैटिक सेल्स के अंदर जो वेरिएशन प्रेजेंट होता है, ठीक है, ये नेक्स्ट जनरेशन में कभी भी ट्रांसफर नहीं होता है। जैसे आपको एग्जांपल बताता हूँ, जैसे अपनी स्किन पे चोट लग गई, क्या वो अगली पीढ़ी में जाएगी कभी? नहीं। भाई जो बच्चे पैदा होंगे क्या ऐसे होंगे कि उनकी स्किन पे वो चोट का घाव का निशान आएगा? नहीं आएगा। तो सोमैटिक वेरिएशन जो होते हैं नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर नहीं होते। ये कैसे होता है? नॉन इनहेरिटेंस होते हैं ना। कैसे होता है? नॉन इनहेरिटेंस। इसलिए इनहेरिटेंस का मतलब क्या है? हेरिटेबल मतलब इनहेरिटेंस एक ही बात होती है, कैरेक्टर का ट्रांसफर होना। तो ये नॉन इनहेरिटेंस होते हैं। कैसे? नॉन इनहेरिटेंस का हो या नॉन हेरिटेबल। क्या बात समझ में आ गई सभी को, यस और नो? ये कैसे होते हैं? तो नॉन इनहेरिटेंस होते हैं कि नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर नहीं होते हैं। क्या यहाँ तक क्लियर है सभी को, हाँ या ना? क्या ये सबको क्लियर है, यस और नो? बताइए, क्लियर है? नॉन इनहेरिटेंस वेरिएशन क्लियर? चलिए अब हम बात करते हैं जर्मिनल वेरिएशन। किसकी बात करेंगे? जर्मिनल वेरिएशन। देखो जर्मिनल वेरिएशन वो होते हैं, है ना, जिनको हम देखो जर्मिनल वेरिएशन मतलब ऐसे जो वेरिएशन जो रिप्रोडक्टिव सेल या जर्मिनल सेल्स में प्रेजेंट होंगे, ऐसी सेल्स जो है ना रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करती है, भाग लेती है, उन्हें हम रिप्रोडक्टिव सेल्स कहते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर हम बात करें एंथर के अंदर जो माइक्रोस्पोर मदर सेल्स होती हैं, और अगर हम ओव्यूल की बात करें मेगास्पोर मदर सेल है, या फिर हम न्यू एनिमल की बात करें जो टेस्टिस ओवरीज होते हैं, तो उनके अंदर जो जर्मिनल सेल्स होंगी, अगर ऐसा वेरिएशन जो जर्मिनल सेल में प्रेजेंट होते हैं उन वेरिएशन को हम जर्मिनल वेरिएशन कहते हैं। क्लियर है? जर्मिनल वेरिएशन का मतलब प्रेजेंट इन जर्मिनल सेल, ठीक है ना, present in germinal cell, present in germinal cell. Clear है सभी को? बताओ किस सेल में प्रेजेंट होंगे? प्रेजेंट इन जर्मिनल सेल। किसमें प्रेजेंट होंगे? जर्मिनल सेल में प्रेजेंट होंगे, यस और नो? क्या है सर ये नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर होते हैं? यस, ये वाले जो है नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर होते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? ब्लास्टोजेनिक, ठीक है, याद रखना, इनको हम ब्लास्टोजेनिक भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? ब्लास्टोजेनिक वेरिएशन भी कहते हैं। क्या यहाँ तक क्लियर है सभी को? बताओ एक बार कमेंट सेक्शन में बताइए, यहाँ तक क्लियर है सभी को, यस और नो?
Present in the germinal cell, तो इसको बोलते हैं हम ब्लास्टोजेनिक वेरिएशन। अगेन देखो जर्मिनल वेरिएशन जो होते हैं अगेन टू टाइप का होता है। कौन सा? देखो अगेन टू टाइप का जर्मिनल वेरिएशन जो है अगेन टू टाइप के हैं। कौन कौन से टू टाइप के हैं, ध्यान से सुनना ना। जर्मिनल वेरिएशन जो होते हैं अगेन टू टाइप के होते हैं। कौन कौन से टू टाइप्स के होते हैं अगेन देखिए, ठीक, कौन कौन से? एक होते हैं कंटिन्यूअस, एक होंगे कंटिन्यूअस और एक होते हैं डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन, ठीक है ना। एक होंगे कंटिन्यूअस और दूसरे होते हैं डिसकंटिन्यूअस। क्या होते हैं भाई? डिसकंटिन्यूअस। दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? टू टाइप्स के होते हैं, कंटिन्यूअस एंड डिसकंटिन्यूअस। अब जो कंटिन्यूअस वेरिएशंस होते हैं, कौन से कंटिन्यूअस वेरिएशंस, मतलब ये नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर होता है ना, ट्रांसफर नेक्स्ट जनरेशन, ठीक है। ये जो कंटिन्यूअस होते हैं ये हर पीढ़ी में प्रेजेंट होंगे, ट्रांसफर नेक्स्ट जनरेशन, ठीक है। कंटिन्यूअस वेरिएशन या फिर लिख सकते हैं प्रेजेंट इन एवरी जनरेशन, ऐसे लिख सकते हैं अपन कि हर जनरेशन में प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंट इन एवरी जनरेशन, ये आपको हर पीढ़ी में देखने को मिलेंगे, एवरी जनरेशन। ऐसे भाई वेरिएशन जो हर जनरेशन में प्रेजेंट होते हैं, मतलब ट्रांसफर होते हैं, ये आपको एफ वन में भी नजर आएंगे, एफ वन है ना, एफ टू, एफ थ्री, ये हर जनरेशन में आपको नजर आएंगे। कोई सी भी जनरेशन हो हर जनरेशन में आपको नजर आएंगे। क्लियर? क्लियर है सभी को? ये आपको हर जनरेशन में नजर आएंगे, F one, F two, F three, ये तो इन्हें बोलते हैं हम कंटिन्यूअस वेरिएशन। डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन वो होते हैं जो एवरी जनरेशन में है ना ट्रांसफर नहीं होते, not present in every generation, not present in every generation, clear, not present in every generation. ये आपको एवरी जनरेशन में प्रेजेंट नहीं होंगे, है? ये आपको हर पीढ़ी में प्रेजेंट नहीं होते। सर बोले ये जो हर जनरेशन में प्रेजेंट है, F one, F two, F three, F four सभी जनरेशन में प्रेजेंट है, इनका सोर्स क्या है? इंपोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आएगा, ठीक है। इंपोर्टेंट क्वेश्चन क्या है आपसे अगला कि कंटिन्यूअस वेरिएशन का सोर्स क्या है, ये एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है ना कि कंटिन्यूअस वेरिएशन का सोर्स क्या है। तो कंटिन्यूअस वेरिएशन का सोर्स होता है क्रॉसिंग ओवर। क्या होता है कंटिन्यूअस वेरिएशन का जो सोर्स होगा ना वो होता है क्रॉसिंग ओवर। क्या होता है कंटिन्यूअस वेरिएशन का जो सोर्स होगा वो क्या होगा सोर्स, ठीक है बताओ, कंटिन्यूअस वेरिएशन का सोर्स क्या होता है? Crossing over. सोर्स क्या होता है भाई? क्रॉसिंग ओवर होता है ना। सोर्स क्या है? तो आंसर है क्रॉसिंग ओवर होता है। जबकि डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन जो होगा, डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन का सोर्स होता है म्यूटेशन, क्योंकि म्यूटेशन हर जनरेशन में प्रेजेंट नहीं होता है, म्यूटेशन जो है हर जनरेशन में नहीं होता है। तो इसका जो सोर्स है याद रखना, किसका डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन का जो सोर्स होता है वो क्या होता है? म्यूटेशन। क्लियर? क्या होता है इसका सोर्स जो होगा म्यूटेशन होता है। क्या यहाँ तक क्लियर है सभी को? इसका नोट्स आपको पीडीएफ मिलेगी बिल्कुल, है ना। देखो इस तरह के नोट्स आपको पीडीएफ में यही लेगा सारी चीजें। तो यहाँ पर लिखा है सोमैटिक वेरिएशन, जर्मिनल वेरिएशन, देखो दो टाइप्स के हैं, एक हमारा कंटिन्यूअस वेरिएशन है जो कि ड्यू टू क्रॉसिंग ओवर के कारण होगा, डिसकंटिन्यूअस जो कि म्यूटेशन के कारण होता है। तो आपको पीडीएफ के अंदर सारी चीजें मिलेंगी। तो यहाँ तक क्लियर है। देखो मैंने आपको तीन चीज समझाई कि जेनेटिक्स की डेफिनेशन क्या है, आपको मैंने बताया कि है ना हेरिडिटी का मतलब क्या होता है, मैंने आपको बताया वेरिएशन क्या होता है, वेरिएशन का थोड़ा डिटेल में हमने जाना कि वेरिएशन क्या है। क्रॉसिंग ओवर आगे चल के हम पढ़ेंगे। क्रॉसिंग ओवर जब सेल, मैं आपको बता देता हूँ क्रॉसिंग ओवर क्या होता है कि क्रोमोसोम आपने पढ़ा होगा सेल डिवीजन, थोड़ा बहुत आपको अगर मियोसिस होता है कि नहीं, मियोसिस, मियोसिस आपने कभी पढ़ा होगा, यस। तो मियोसिस में जो हमारी है ना प्रोफेज होती है, प्रोफेज फर्स्ट, प्रोफेज फर्स्ट की पैकेटिन स्टेज होती है ना, तो वहां पर क्या होता है जो होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं, कौन से क्रोमोसोम होते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम, कौन से क्रोमोसोम, होमोलोगस क्रोमोसोम, यस। तो इन होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में एक्सचेंज होता है ना, इसके बीच में, इन दोनों के बीच में एक्सचेंज होगा, इसे बोलते हैं क्रॉसिंग ओवर, ठीक है ना। क्या होगा, डीएनए या segment, chromosomal segment exchange between the non homologous, sorry किसके बीच में, non homologous, sorry homologous chromosome है ना, होमोलोगस के बीच में, सॉरी है ना, होमोलोगस के बीच में होगा, किसके बीच में होगा, होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड है ना, कौन से क्रोमेटिड, नॉन सिस्टर, जो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड होते हैं, कौन से क्रोमेटिड होते हैं, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड, क्लियर, कौन से chromatid, non sister chromatid of homologous chromosome के बीच में जो एक्सचेंज होता है उसे हम क्रॉसिंग ओवर कहते हैं। ये हम पढ़ेंगे जब मियोसिस पढ़ेंगे वहां पर डिटेल में, ठीक है ना। ये हर जनरेशन में होता है। कब होता है क्रॉसिंग ओवर, तो क्रॉसिंग ओवर होता है पैकेटीन, कब होता है, पैकेटीन के अंदर ना। क्रॉसिंग ओवर कब होता है, मियोसिस फर्स्ट होता है कि नहीं, क्रॉसिंग ओवर होता है मियोसिस फर्स्ट, तो मियोसिस फर्स्ट की पैकेटीन। मैंने गलती शायद नॉन होमो-, नॉन होमोलोगस निकल गया था। होमोलोगस क्रोमोसोम के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में जो एक्सचेंज होगा उसे हम क्या कहते हैं, याद रखना, उसे हम क्रॉसिंग ओवर कहेंगे। क्लियर। चलिए ये आपको मैंने समझा दिया क्रॉसिंग ओवर क्या होता है ना। अब थोड़ा हिस्ट्री देख लेते हैं ना, जेनेटिक्स से रिलेटेड साइंटिस्ट भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहले बताओ यहाँ तक क्लियर है, सारी चीजें प्रॉपरली समझ में आ रही है, ये सुनो एक बार कमेंट सेक्शन में बताइए कि यहाँ तक चीजें क्लियर हैं, प्रॉपरली समझ में आ रही हैं। चलिए आगे बढ़े। अगला जो है व्यक्ति साइंटिस्ट का नाम है डब्ल्यू बेटसन, ठीक है ना। डब्ल्यू बेटसन कौन है, तो आंसर है फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स, है ना। इन्हें हम फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स कहते हैं डब्ल्यू बेटसन को। Gregor John Mendel father of genetics कहलाते हैं, ग्रेगर जॉन मेंडल जो है फादर ऑफ जेनेटिक्स। लेकिन एग्रीकल्चर की बुक्स में सब जगह जो आंसर है ना, मॉडर्न जेनेटिक्स का फादर मॉर्गन है, तो आप मॉर्गन को मान के चलना है ना। आप किसको मान के चलोगे, मॉर्गन को। आप एग्रीकल्चर की जितनी बुक्स है ना उन सभी में यही है भैया, मॉडर्न जेनेटिक्स का फादर यही मान के चलना आप, कौन, टी एच मॉर्गन, ठीक है। एक्चुअल में टी एच मॉर्गन जो है एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स का है, लेकिन एग्रीकल्चर में इसी को मानते हैं।
ठीक है, लेकिन जो है नीट वगैरह में तो इसको हम एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स का फादर कहते हैं। अब देखो Morgan father of experimental genetics है, फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स मतलब जिसने एक्सपेरिमेंट किए बहुत सारे अलग अलग ड्रोसोफिला के ऊपर। He perform the experiment on Drosophila and propose various concept like linkage. तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, लिंकेज कंसेप्ट किसने दिया, ठीक है, मॉर्गन ने दिया, ठीक है। सेक्स लिंकेज कंसेप्ट दिया किसने, मॉर्गन ने दिया। क्रॉसिंग ओवर कंसेप्ट किसने दिया, मॉर्गन ने। ये सबसे इंपोर्टेंट कंसेप्ट इसी ने दिए जेनेटिक्स में। क्रॉस कोर्स इनहेरिटेंस किसने दिया, इसने दिया, ठीक है। लिंकेज मैप ड्रोसोफिला पर किसने बनाया, मॉर्गन ने बनाया। तो मॉर्गन बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट है, क्लियर। अगला गैरोड, इसने ह्यूमन जेनेटिक्स पर स्टडी की थी ना। गैरोड है फादर ऑफ ह्यूमन जेनेटिक्स, इतना याद रखना, father of human and biochemical genetics. इसने ह्यूमन का एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, ये आपको जनरल साइंस में भी काम आएगा, ये वाला जो पोर्शन है ना आपको उधर साइंस भी आएगी, सी सेट में उसमें भी काम आएगा, ठीक है। इंसान के अंदर एक बीमारी होती है, आनुवांशिक बीमारी, जिसको हम जेनेटिक डिसऑर्डर कहते हैं कि नहीं, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, जिसका नाम होता है एल्केप्टोन्यूरिया। मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होता है जिसका नाम क्या होता है, एल्केप्टोन्यूरिया होता है ना। Garrod discovered the first human metabolic disorder which is called the alkaptonuria. एक बीमारी होती है इंसान के अंदर जिसका नाम होता है एल्केप्टोन्यूरिया, जिसमें यूरिन ब्लैक कलर का हो जाता है, black urine disease. In this disease enzymes होता है, याद रखना, आपसे उधर साइंस में पूछ सकते हैं इस डिजीज का कारण क्या है, साइंस आएगी ना उधर, साइंस में इस तरह के क्वेश्चन आते हैं जेनेटिक्स के। तो इस डिजीज का जो कारण होता है वो क्या होता है, होमोजेनेस्टिक एसिड। इस एंजाइम की अनुपस्थिति के कारण क्या होता है, इन ह्यूमन के अंदर ये वाली डिजीज आती है जिसका नाम होता है एल्केप्टोन्यूरिया, ठीक है। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट इसने कंसेप्ट दिया जिसका नाम था one gene one metabolic block. क्या कंसेप्ट दिया, one gene one metabolic block इसने कंसेप्ट दिया। चलिए आगे बढ़े आप। अब जेनेटिक्स के इंपोर्टेंट जो डेफिनेशन है यहाँ से वो, जैसे फैक्टर किसे कहते हैं, जीन किसे कहते हैं, क्लियर है, फैक्टर किसे कहेंगे, जीन हम किसे कहते हैं, सारी अलग अलग जो कंसेप्ट है, एलील क्या होता है, होमोजाइगस कंडीशन क्या है, हेटेरोजाइगस कंडीशन क्या होता है, hemizygous condition, phenocopy, phenotype, genotype, इस तरह की जो डेफिनेशन है उनको हम पढ़ने वाले हैं। यहाँ तक क्लियर है क्या सभी को, बताओ पहले, क्लियर है यहाँ तक सभी को? आगे पढ़े हम, बताएं। अब हम आगे पढ़ते हैं, सभी को समझ में आ रहा है बताएं एक बार कमेंट सेक्शन में। रेखा, राहुल, पूर्वी, आशु, ओम चौहान, कामनी, ओके, नीतीश, हेमा, रानी, पंकज, कुणाल, निक्कू, सोनूलाल, आयुषी, जेडी, भूमिका, प्रज्ञा, क्लियर है सभी को बताएं, अंजलि, क्लियर है। अब जेनेटिक्स का मोस्ट इंपोर्टेंट कंसेप्ट है फैक्टर। फैक्टर क्या है, जीन क्या होती है, जीनोटाइप क्या होता है, ठीक है ना। इसके बाद हेमोजाइगस, हेमीजाइगस कंसेप्ट क्या है।
ओके, समझ में आ रहा है कि नहीं आपको? कौन, कोई बात नहीं, आप बायो बैकग्राउंड से नहीं है लेकिन आपको समझ तो आ रहा है चीजें क्या हैं। मैथ्स वाले बीटेक वालों की बहुत अच्छे से समझ में आता है, अगर आपको बीटेक होगा तब भी आपको समझ में आ रहा होगा। तो थोड़ा बहुत अंडरस्टैंडिंग है ना, कर कर तो पा रहे हैं ना आप। अगर आपका मैथ्स बैकग्राउंड है, बीटेक है, तो धीरे धीरे आपको आ जाएगा, एक दो बार पढ़ोगे ना तो आपको आ जाएगा। चलिए पढ़े आगे। अब देखो फैक्टर क्या होता है ना, फैक्टर को जीन कहते हैं, याद रखना फैक्टर ही जीन है, ये वाला कुछ भी नहीं है ना। फैक्टर ही क्या होता है, जीन होता है। अब जीन क्या है, ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आता है कि जीन क्या है। फैक्टर तो हो गया समझ में कि जीन क्या है, बात समझना, जीन क्या है, फैक्टर क्या है। देखो हमारे शरीर में आपको बहुत सारे कैरेक्टर दिख रहे होंगे, जैसे बाल है ना, किसी के बाल लंबे ऐसे कैसे होते हैं, लंबे लंबे, किसी के घुंघराले होते हैं ना, किसी के कान ये ऐसे चौड़े रहते हैं, किसी के ऐसे, मतलब अलग अलग प्रकार के कैरेक्टर्स होते हैं। ये हमारे जो कैरेक्टर्स आपको दिख रहे हैं ऐसे प्लांट में भी होते हैं, यस और नो। प्लांट के अंदर आपको कैरेक्टर्स दिख रहे हैं, बिल्कुल दिख रहे हैं कि प्लांट की हाइट है, प्लांट की ब्रांचेस हैं, फ्लावर है, लीफ है, सब कुछ है कैरेक्टर। इनके पीछे जिम्मेदार कौन है भाई? जो फिनो, हमको तो क्या दिख रहा है, ध्यान से सुनना, हमको कोई चीज दिख रही है, प्लांट दिख रहा है, कैसा दिख रहा है कि सर ये लंबा है, ठीक है, इसके फ्लावर पिंक कलर के हैं, इसकी लीफ ऐसी है, ये ब्रांच ऐसी है, हमको बाहर से दिख रहा है, तो बाहर से तो हमको फिनोटाइप दिखता है, लेकिन उसके पीछे जिम्मेदार कौन है? उसके पीछे उसका डीएनए जिम्मेदार है, जीन, ठीक है ना। तो किसी भी कैरेक्टर के एक्सप्रेशन के लिए जो अपने को कैरेक्टर दिख रहा है ना कि व्यक्ति की शक्ल कैसी दिख रही है आपको, उसका चेहरा कैसा है, उसकी आंखों का कलर कैसा है, ये सारे जो कैरेक्टर हैं, कुछ भी कैरेक्टर हो, शरीर से आपको बाहर से दिखता है, वो सब कैरेक्टर्स होते हैं। तो किसी भी कैरेक्टर के एक्सप्रेशन के लिए जो जिम्मेदार होती है ना, यूनिट ऑफ हेरिडिटी, मतलब भाई हर जनरेशन में यही ट्रांसफर होती है। तो unit of heredity which is responsible for inheritance appearance of character, जो भी कैरेक्टर होता है जिसके पीछे जो हमको दिख रहा है उसके पीछे जिम्मेदार कौन होता है, जीन होती है। जीन आप ये समझो एक प्रकार से डीएनए न्यूक्लियोटाइड है। जैसे आप आगे चल के डीएनए पढ़ेंगे ना, आगे चल के हम डीएनए पढ़ेंगे तो देखो ऐसा होता कैसे है, ये जीन है, हाँ है ना, ये जीन मतलब डीएनए समझो आप, अल्टीमेटली जीन मतलब डीएनए ही होता है, जिससे आगे चल के आरएनए बनता है, यस, और आरएनए से आगे चल के क्या बनती है, प्रोटीन, आगे आरएनए से आगे चल के क्या बनती है, प्रोटीन, और ये जो प्रोटीन होती है इससे आगे चल के दिखता है फिनोटाइप, भाई इसी जो स्ट्रक्चर बनेगा फिनोटाइप जो बाहर जो दिखता है हमको, तो अल्टीमेटली बना कैसे, ये जो डीएनए तो जिम्मेदार है मेन किसी भी कैरेक्टर के एक्सपीरियंस जो एक्सप्रेशन के लिए जो हमको दिख रहा है उसके लिए जिम्मेदार कौन है, डीएनए मतलब जीन। तो जीन क्या है, तो यूनिट ऑफ हेरिडिटी, जीन मतलब जेनेटिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट जीन ही है। आप हमेशा पढ़ते होंगे इस जीन की डिस्कवरी कर ली, जब कोरोना वायरस आया होगा तो आपने सुना होगा कि भाई इसका मैप, जेनेटिक मैप बना लिया, जीन की स्टडी कर रहे हैं। तो मतलब हमारे शरीर में हर चीज जीन से कंट्रोल होती है। अगर किसी जीन में कुछ है ना खराबी जाए तो आपने देखा होगा कभी कभी ऐसे बच्चे पैदा हो जाते हैं कि जिनमें किसी में हाथ नहीं है, किसी में आंख नहीं है, किसी में कान नहीं है, ये सब जेनेटिक डिसऑर्डर है, तो जीन प्रॉपर काम नहीं कर रही होगी इसलिए ऐसा हो गया। तो जीन क्या होती है, unit of heredity which is responsible for inheritance of particular character. किसी भी कैरेक्टर के लिए जिम्मेदार अगली जनरेशन में पहुंचाना, उसके दिखने के लिए, एक्सप्रेशन के लिए क्या होती है, जीन होती है। जीन को ही हम फैक्टर कहते हैं, जीन को ही क्या कहते हैं, फैक्टर कहते हैं। क्लियर है?
तो unit of heredity which is responsible for inheritance and appearance of the character, this factor what as referred genes by Johnson. तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्या है, ये आपसे एग्जाम में ये पूछेंगे ये वाला कि जीन टर्म जो है किसने दी है ना, ये जो टर्म है जीन टर्म किसके द्वारा दी गई, जॉनसन के द्वारा। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है एग्जाम्स के लिए, ठीक है ना, बात समझ में आ गई। मेंडल ने टर्म दी एलिमेंट, मेंडल ने इसको टर्म दिया एलिमेंट और फैक्टर, ठीक है। तो हम जीन का हो, एलिमेंट का हो या फैक्टर का हो, एक ही बात है, जीन का है, एलिमेंट का है, factor. Morgan first time use symbol to represent the dominant factor and है ना रिप्रेजेंटेड जो अपना रिसेसिव फैक्टर, उसने कि डोमिनेंट को हम कैपिटल लेटर में लिखेंगे, इसको स्मॉल लेटर में लिखेंगे। तो dominant factor represented by capital letter और वाइल रिसेसिव फैक्टर को हम स्मॉल लेटर से, जो डोमिनेंट फैक्टर होता है, अब आगे चल के पढ़ाऊंगा डोमिनेंट फैक्टर क्या है, रिसेसिव फैक्टर। देखो डोमिनेंट फैक्टर का मतलब होता है जो किसी भी कैरेक्टर के एक्सप्रेशन के लिए जिम्मेदार है, रिसेसिव नहीं होता, रिसेसिव फैक्टर नहीं होता है। क्लियर है। तो डोमिनेंट फैक्टर किसे कहते हैं, डोमिनेंट फैक्टर हम उसे कहते हैं जो कोई भी कैरेक्टर जो है फैक्टर जो जिसके लिए दिख रहा है, जैसे प्लांट लंबा दिख रहा है तो ये फैक्टर कैपिटल टी के कारण दिख रहा है, स्मॉल टी के कारण नहीं दिखता। तो डोमिनेंट फैक्टर को हम कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं, स्मॉल जो होता है रिसेसिव फैक्टर होता है उसको हम स्मॉल लेटर से क्या करते हैं, उसको हम रिप्रेजेंट। देखो दो शब्द हैं, डोमिनेंट एंड रिसेसिव, दो शब्द होते हैं डोमिनेंट। अब डोमिनेंट आप जानते हो प्रभावी चीज, डोमिनेंट मतलब क्या है भाई, जो अपना काम करता हो, सिंपल भाषा में अगर मैं आपको समझाऊं। और रिसेसिव का मतलब क्या होता है, रिसेसिव का मतलब होता है अप्रभावी, अगर जो डोमिनेंट के साथ में आए तो अपना काम नहीं करेगा, वो होता है। तो उसको डोमिनेंट फैक्टर को हम लिखते हैं कैपिटल लेटर से, इसको लिखते हैं हम स्मॉल लेटर से, बस और कुछ भी नहीं है। तो जीन क्या है, तो यूनिट ऑफ हेरिडिटी क्या होती है, जीन होती है। क्या होती है, यूनिट ऑफ हेरिडिटी जीन है, जो कि किसी भी कैरेक्टर के एक्सप्रेशन के लिए जिम्मेदार होती है। Gene term is given by किसके द्वारा दी गई है, तो gene term is given by Johnson. ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, जॉनसन के द्वारा दी गई है। चलिए आगे बढ़े, अगला देखो मोस्ट इंपोर्टेंट है एलील। अगला क्या, एलील। अब जो जीन होती है ना, जीन, हर जीन की क्या होती है, दो है ना, क्या होते हैं, अल्टरनेटिव फॉर्म। मैंने आपको बताया जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी, ये सुनो कि प्लांट क्या हो सकता, ये जीन है, समझो जीन किस चीज की है, हाइट की। जीन जो है हाइट है, हाइट के लिए क्या जिम्मेदार है जीन, समझो कोई जीन है जो हाइट के लिए जिम्मेदार है। अब हाइट में दो तरह की चीजें हो सकती है, या तो प्लांट की हाइट लंबी हो सकती है, या टोल हो सकता है प्लांट, या क्या हो सकता है ड्वार्फ। भाई ये हाइट ही तो है, या तो प्लांट लंबा हो सकता है या फिर प्लांट ड्वार्फ हो सकता है, हाँ या ना। तो क्या होगा, जो लंबा होगा टोल होगा, ये कैपिटल टी के कारण होगा, हाँ या ना, और जो ड्वार्फ होगा वो स्मॉल टी के कारण होगा। तो मतलब <clears throat> हम ये कह सकते हैं एक जीन के दो अल्टरनेटिव फॉर्म्स होते हैं, हर जीन के क्या होते हैं, दो अल्टरनेटिव फॉर्म्स होते हैं, उसी को क्या बोलते हैं हम, एलील कहते हैं। इन दोनों को ही क्या बोलते हैं हम, एलील।
क्या बोलते हैं? एलील। तो अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन, बात समझ में आ गई? जीन एलील की डेफिनेशन क्या है? Alternative form of gene it is called allele. क्या बोलते हैं हम? एलील कहते हैं। तो एग्जाम में डायरेक्ट ये वाली सिंगल लाइन पूछेंगे आपसे ना, alternative form of gene which is located. देखो ये हमेशा क्रोमोसोम पर आपको दिखेगा। कैसे? ये जो क्रोमोसोम है ना, सपोज ये क्रोमोसोम है ऐसे, तो क्रोमोसोम पर सेम लोकस पर प्रेजेंट होगा ना। जैसे यहाँ पर कैपिटल टी है तो यहाँ भी आपको ऐसे दिखेगा, ऐसे स्मॉल टी या कैपिटल जो, जो भी, तो सेम लोकस पर प्रेजेंट होता है। या फिर ऐसे डायग्राम देखो, यहाँ पर कैपिटल टी कैपिटल टी है, या फिर कैपिटल टी स्मॉल टी है, ठीक है ना, या फिर स्मॉल टी स्मॉल टी है, इस तरह से आपको, आपको नजर आएगा। तो जीन क्या है, तो सॉरी एलील क्या होती है? एलील का मतलब होता है जीन के अल्टरनेटिव फॉर्म को हम एलील कहते हैं, जो क्रोमोसोम पर सेम लोकस पर प्रेजेंट होती है उसे हम क्या कहते हैं? एलील कहते हैं। क्या बोलते हैं हम? एलील। तो एग्जाम में ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे आरयू एग्जाम के लिए। ये इतनी बार आ चुके हैं, ये क्वेश्चन हर बार रिपीटेड है कि एलील की डेफिनेशन क्या है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखना। तो alternative form of gene which are located on the same position, position मतलब loci on the homologous chromosome is called the allele. ये देखो ये क्रोमोसोम कैसे होमोलोगस क्रोमोसोम है भाई, दो क्रोमोसोम जो होते हैं अगर एक जैसे उनको होमोलोगस क्रोमोसोम कहते हैं। तो अगर दोनों पर सेम पोजीशन पर प्रेजेंट है दो अल्टरनेटिव फॉर्म, तो उसे क्या बोलते हैं? एलील। बात समझ में आ गई सभी को? तो एग्जाम में डायरेक्ट डेफिनेशन आएगी भाई एलील किसे कहते हैं। एलील किसे कहते हैं? जीन के अल्टरनेटिव फॉर्म को हम एलील कहते हैं। बताएं यहाँ तक क्लियर है? जीन के अल्टरनेटिव फॉर्म को हम क्या कहते हैं? एलील कहते हैं। चलिए अब देखो होमोजाइगस कंडीशन क्या है। देखो यहाँ पर एक क्रोमोसोम का डायग्राम दिख रहा है, हाँ ये होमोजाइगस कंडीशन है, ये वाली कंडीशन आपको नजर आ रही है। अगर एलील या जीन के दोनों फैक्टर एक जैसे हैं, अगर दोनों एलील एक जैसी हैं, कैपिटल ए कैपिटल ए या फिर ये ना स्मॉल ए स्मॉल ए, मतलब किसी एक इंडिविजुअल में अगर दोनों फैक्टर एक जैसे हों, ठीक है, आप देखना कि भाई आप देखना इधर देखना, ऐसे फीमेल जो होती है ना, फीमेल, फीमेल कैसे होती है? X X, female X X होती है ना हमेशा, फीमेल का जो होता है एक्स एक्स होता है, तो फीमेल हमेशा क्या होती है? होमोजाइगस होती है। फीमेल जो होती है क्या होती है? होमोजाइगस। अब कैसे देखो भाई, स्पर्म जो है एक्स वाला स्पर्म आया, ठीक है, ओवम जो था एग सेल, ठीक है ना, एग सेल जो थी वो भी एक्स वाली थी, इन दोनों का हो गया फर्टिलाइजेशन, इन दोनों का हो गया फर्टिलाइजेशन, इससे क्या बन गया? जाइगोट। तो जाइगोट कैसा है? Double X. अब इससे आगे चल के एक इंडिविजुअल भाई एक लड़की पैदा होगी, इससे आगे चल के एक इंडिविजुअल एक लड़की पैदा होगी जिसमें दोनों फैक्टर एक जैसे हैं, हाँ है ना। तो जब किसी एक इंडिविजुअल में दोनों फैक्टर एक जैसे होते हैं उसे हम होमोजाइगस कहते हैं। जब किसी एक इंडिविजुअल में पेयर के दोनों फैक्टर, ये पेयर के दोनों फैक्टर है, है ना, बात समझ, एक्स एक्स या आप कुछ भी ले सकते हो ना, ए ए मतलब भाई दोनों, या फिर स्मॉल ए स्मॉल ए, जब दोनों फैक्टर एक जैसे हों, पेयर के दोनों फैक्टर हमेशा जब एक जैसे होते हैं किसी इंडिविजुअल में, तो उसे हम होमोजाइगस कंडीशन कहते हैं, ठीक है।
वो तो फिर स्टडी करना पड़ती है, अपन को बाहर से नहीं देखते होमोलोगस क्रोमोसोम, ठीक है, अपने को ऐसे बाहर से नहीं देखते, अपने को स्टडी करने की ह्यूमन के अंदर है ना बाईस चवालीस क्या होते हैं पेयर होते हैं ना, तो वन का पेयर आपको मिलेगा, टू का पेयर, ऐसे तेईस जोड़े होते हैं कि नहीं, बिल्कुल क्लियर है, बात समझ में आ रही है आपको, यस और नो बताओ, ये समझ में आए? अगर किसी एक इंडिविजुअल में पेयर के अगर दोनों फैक्टर एक जैसे हो, बस होमोजाइगस में आपको याद क्या रखना है, इतना सा याद रखना है कि पेयर के अगर दोनों फैक्टर एक जैसे हैं किसी एक इंडिविजुअल में, तो वो कहलाता है होमोजाइगस, सिंपल। अगर पेयर के दोनों फैक्टर अलग अलग है वो हेटेरोजाइगस कहलाता है। पूरी डेफिनेशन याद करने की आवश्यकता नहीं है, सिंपल। अगर पेयर के दोनों फैक्टर ये देख रहे हैं आपको एक जैसे हैं तो उसे क्या बोलते हैं, होमोजाइगस। देखो zygote is formed by the fusion of two gametes having identical factor, it is called the homozygote, and organism developed from this zygote is called the homozygous. तो सिंपल अगर अपन एक भाषा एक, एक शब्द में कहें, इंडिविजुअल हैविंग लाइक एलील, हम ऐसा भी तो कह सकते हैं, अगर एक इंडिविजुअल में एक जैसी एलील है, एक जैसे फैक्टर है, तब भी क्या बोलेंगे, होमोजाइगस कंडीशन। क्लियर है सभी को? होमोजाइगस का मतलब एक जैसे, जैसे कैपिटल टी कैपिटल क्या है, homozygous, small T small T क्या है, homozygous, capital R capital R क्या है, homozygous, small R small R क्या है, होमोजाइगस कंडीशन। क्लियर है? तो इसे क्या कहते हैं, जब दोनों फैक्टर किसी इंडिविजुअल में एक जैसे होते हैं तो उसे हम होमोजाइगस कंडीशन कहते हैं। जब दोनों फैक्टर पेयर के डिफरेंट होते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, हेटेरोजाइगस, हाँ या ना? जब दोनों फैक्टर जो होते हैं, अगर कैसा हो, जैसे इधर सुनो ध्यान से, कैपिटल ए स्मॉल ए या फिर कैपिटल टी स्मॉल टी, जब दोनों फैक्टर क्या हो अलग अलग होते हैं तो उसे क्या बोलेंगे बताओ, उसे हम बोलेंगे हेटेरोजाइगस कंडीशन। अब डेफिनेशन, तो इसमें डेफिनेशन प्रॉपर लिखिए कैसे, जब किसी एक इंडिविजुअल, जब दो अलग अलग डिफरेंट जो है ना फैक्टर वाले गैमेट्स आपस में फ्यूज होते हैं, उससे एक जाइगोट बनेगा जिसे हम हेटेरोजाइगोट कहेंगे, और उससे जो इंडिविजुअल बनेगा मतलब जो, जो भी पैदा होगा उसे हम क्या कहते हैं, हेटेरोजाइगस। तो सिंपल एक, एक वर्ड में क्या बोलेंगे, अगर किसी एक इंडिविजुअल में, ठीक है ना, डिफरेंट अलग अलग एलील अलग अलग फैक्टर है सेम लोकस पर, तो उसे क्या बोलते हैं, हेटेरोजाइगस कंडीशन। बात समझ में आ गई? क्या लिखना है, सिंपल ऐसे लिखना है हेटेरोजाइगस कंडीशन। अगर आपको वो शॉर्ट्स नोट बनाना है, हेटेरोजाइगस का मतलब होता है, ठीक है, डिसिमिलर एलील है ना, अलग अलग डिफरेंट एलील, ऐसे लिख सकता हूँ, different allele individual having, individual having different allele, different allele at corresponding loci, corresponding loci. Simple भाषा में ये होता है ना, अगर किसी एक इंडिविजुअल में अलग अलग एलील हैं, अलग अलग फैक्टर हैं, तो उसे क्या बोलते हैं, हेटेरोजाइगस। जैसे capital T small T, capital R small R, ठीक है ना, कैपिटल पी स्मॉल पी, इसको हम हेटेरोजाइगस बोलेंगे। यहाँ तक क्लियर है सभी को बताएँ?
Yes, female is always homozygous. आपके दिमाग में चल रहा होगा सर मेल तो आपने लगा ही नहीं, मेल तो हेटेरोजाइगस होगा, हाँ या ना? आपके दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा अभी, क्या चल रहा होगा, आपने मेल नहीं लिखा एक्स वाई, ये ये क्या है, ये मेल होमोजाइगस है हेटेरोजाइगस है, क्या है? ये नर है, नर है ना, तो जो नर है मेल जो है ये किसके बताओ, हेटेरोजाइगस है होमोजाइगस है? फीमेल तो मैंने आपको बता दी दोनों एक्स होते हैं फीमेल में, तो फीमेल ऑलवेज होमोजाइगस होती है। लेकिन ये जो क्या है बता सकते हैं, होमोजाइगस हेटेरोजाइगस या और कुछ है, ये क्या है, ये क्या है, होमोजाइगस है हेटेरोजाइगस है और क्या है? क्या तीसरा कोई कंडीशन पॉसिबल है? आप कमेंट सेक्शन बताएंगे, बताओ ये जो मेल होता है एक्स वाई, एक्स वाई होता है मेल का क्रोमोसोम, यस, तो ये जो मेल है ये होमोजाइगस है हेटेरोजाइगस है क्या है? तो बस यही आपको समझाना है क्या है, बताओ आपके हिसाब से क्या होगा ये? आपके हिसाब से सभी का आंसर हेटेरोजाइगस होगा, आप सभी के अकॉर्डिंग हेटेरोजाइगस होगा, बट हेटेरोजाइगस आंसर नहीं है ना। होता तो मैं सबसे पहले इसी को बताता, ये इनको क्या लगता है ये हेटेरोजाइगस नहीं है। बोला सर ऐसा कैसे हो गया, ये हेटेरोजाइगस नहीं, अभी तो आपने बताया। देखो मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, capital T small T capital R, मतलब फैक्टर सेम होना चाहिए। देखो हेटेरोजाइगस ऐसे कहते हैं, ऐसा अगर होता ना, कैसा कैसा होता, कैपिटल वाई स्मॉल वाई होता ना तो ये हेटेरोजाइगस है, या फिर कैपिटल एक्स स्मॉल ये होना था, या तो एक्स एक्स या एक्स वाई, या तो एक एक्स और वाई। आप इनमें ये बता दो कौन सा डोमिनेंट है कौन सा रिसेसिव, बता सकते हैं? नहीं। क्या हम इन दोनों में कोई कंपैरिजन कर सकते हैं? यहाँ तो हम कह सकते हैं कैपिटल एक्स डोमिनेंट है, स्मॉल एक्स क्या है, रिसेसिव है, कैपिटल वाई डोमिनेंट है। भाई देखो मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, अलग अलग एलील होना, एक तो कैपिटल होना और एक टी या आर जो भी है, बात समझ में आ गई, जो भी हम कुछ भी नाम रख सकते हैं, तो वो एक ही होना, दो नहीं होना। ऐसे कैपिटल टी कैपिटल आर, तो आप इन दोनों को नहीं कह सकते हेटेरोजाइगस। ये हेटेरोजाइगस कंडीशन नहीं, मैंने कैपिटल टी कैपिटल आर, आप बताओ ये नहीं है, इसको हम हेटेरोजाइगस कंडीशन नहीं कहते। ये जो हेटेरोजाइगस नहीं है, हेटेरोजाइगस कंडीशन ये है capital S small X capital Y, ये हेटेरोजाइगस कंडीशन, ये हेटेरोजाइगस। फिर बोले ये क्या है, ठीक है, ये क्या जू है, इधर देखो हेमीजाइगस है, ये क्या है, हेमीजाइगस, मतलब जब किसी के इंडिविजुअल में पेयर का एक ही फैक्टर प्रेजेंट हो, मतलब दो एक्स में से केवल एक एक्स और दो वाई में से केवल एक ही वाई, ठीक है, याद रखना वाई क्रोमोसोम हमेशा, वाई क्रोमोसोम जो है हमेशा लड़के में फादर से आता है, मदर से नहीं आता है, है ना। वाई क्रोमोसोम जो है हमेशा फादर से आता है, क्योंकि मदर के पास कभी होता नहीं, मदर के पास हमेशा एक्स होता है, ठीक है। लड़कियों में दूसरा एक्स क्रोमोसोम कहाँ से आता है, हमेशा फादर से आता है, क्लियर है। तो जो देखो मेल जो होता है ना, मेल, अब मेल में हो क्या रहा है, मेल में ये हो रहा है, ध्यान से सुनना, किसी एक इंडिविजुअल के पास पेयर का केवल एक ही फैक्टर है, दोनों एक्स में से एक एक्स और दोनों वाई में से एक वाई, या सुनो, तो ये क्या बोलते हैं हम, हेमीजाइगस कहते हैं। इस कंडीशन को क्या बोलते हैं हम, हेमीजाइगस।
ठीक है ना, इसको हम हेटेरोजाइगस नहीं कहते, इसे हम हेमीजाइगस कहते हैं। जब किसी एक इंडिविजुअल में पेयर के हमें दोनों फैक्टर में से केवल एक, दो एक्स में से केवल एक एक्स, दो वाई में से केवल एक वाई प्रेजेंट है। आप ऐसे लिख सकते हो, बोला sir capital T capital R, ये क्या बोला, हाँ ये भी हेमीजाइगस होगा। अगर मैं ऐसा लिख दूं कैपिटल टी स्मॉल है ना स्मॉल आर, ये क्या है हेटेरोजाइगस, ये हेमीजाइगस कंडीशन ये है। दोनों फैक्टर में से कोई एक फैक्टर प्रेजेंट होना उसे हम हेमीजाइगस कहते हैं। तो मेल हमेशा हेमीजाइगस होता है। इफ इंडिविजुअल्स कंटेंट ओनली लिखा है one gene of a pair, दो जीन हमेशा जीन पेयर में होती है, एलील हमेशा पेयर में होती है, हाँ है ना, एलील हमेशा क्या होती है पेयर में होती है, तो उनमें से केवल एक ही प्रेजेंट होना, then individual said to be hemizygous. तो male individual is always hemizygous for sex linked character. Male हमेशा क्या होगा हेमीजाइगस होता है, एक्स वाई होता है। क्या आप सभी को समझ में आ गया, यस और नो? हेमीजाइगस क्या है, ठीक है ना, हेटेरोजाइगस क्या है और होमोजाइगस क्या है, समझ में आए? होमोजाइगस में जब दोनों एलील समान हो, दोनों कुछ भी लिख लो, दोनों एक जैसे है ना, मैंने लिखा small R small R small T small T, ठीक है ना, capital T capital T small P, आप कुछ भी लिख लो है ना, स्मॉल बी ये कैपिटल बी, ये सारी कंडीशन ये सब होमोजाइगस है, ये सब होमोजाइगस है। ये जो कंडीशन है capital T small T capital B small B capital A small A capital T है ना, कैपिटल आर स्मॉल आर, ये सब कंडीशन जो होती है ये हेटेरोजाइगस होती है ना, ये सब क्या है हेटेरोजाइगस। जब भाई दोनों पेयर की डिफरेंट अलग अलग एलील्स है तो उसे बोलते हैं हेटेरोजाइगस, या अगर सेम एलील हो, लेकिन पेयर में से केवल एक ही एलील का प्रेजेंट होना वो हेमीजाइगस होती है। तो मेल हमेशा हेमी, लेकिन फीमेल हमेशा होमोजाइगस होती है। फीमेल एक्स एक्स होती है ना, दोनों एक्स एक जैसे होते हैं, ठीक है। तो आपसे बायो में पूछ सकते हैं, याद रखना फीमेल हमेशा क्या है, तो फीमेल हमेशा होमोजाइगस होती है, फीमेल हमेशा क्या होती है होमोजाइगस होती है। क्लियर बताओ? हाँ, मोस्ट इंपोर्टेंट, ये जो होमोजाइगस हेमी है ना, ये जो टर्म होते हैं ना होमोजाइगस हेमीजाइगस, ये टर्म किसके द्वारा दी गई? देखो, the term homozygous and heterozygous are coined by the Watson. किसके द्वारा दी गई? ये दोनों टर्म जो है वेटसन के द्वारा प्रपोज की गई, याद रखना ये दोनों टर्म जो है किसने दिए? वेटसन के द्वारा प्रपोज की गई है। होमोजाइगस हेमी सॉरी है ना, हेटेरोजाइगस होमोजाइगस, ये सारी टर्म है, ये सब किसने दिए? तो वेटसन ने, डब्ल्यू वेटसन ने। जेनेटिक्स टर्म उन्होंने दिए, बिल्कुल। चलिए आगे बढ़े, अगला है फिनोटाइप क्या है और जीनोटाइप क्या है। देखो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि जो हमको बाहर से दिख रहा है, कोई प्लांट हमको बाहर से कैसा दिख रहा है, कोई इंसान बाहर से कैसा है, कोई लड़का या लड़की जो आपको बाहर से कैसा दिख रहा है, व्यक्ति लंबा है, काला है, गोरा है, भूरा है, नीला है, पीला, जैसा आपको दिख रहा है वही क्या है फिनोटाइप होता है। जैसा हमको बाहर से दिखता है, मतलब एक्सटर्नल कैरेक्टर्स होते हैं ना, जैसे रंग क्या होगा फिनोटाइप, हाइट फिनोटाइप, कलर होगा, हाइट होगी, ये सब क्या है वास्तव में, ये सब क्या है फिनोटाइप जो हमको बाहर से दिखता है। It is the external, it is the external and morphological appearance of an organism for a particular character. कि भाई रंग, कलर, तो कलर क्या हो सकता है इंसान भाई, क्या, क्या होगा, या तो काला हो गया गोरा होगा, ठीक है ना, या तो देखो हाइट है, कलर है, शेप है, साइज, जो हमको बाहर से दिखता है वो सब फिनोटाइप। किसी भी इंडिविजुअल के, किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, फिनोटाइप कहते हैं। बात समझ में आ गई, उसे क्या बोलते हैं हम, फिनोटाइप कहते हैं।
यहाँ तक क्लियर है सभी को बताओ। किसी भी इंडिविजुअल के क्या है, किसी भी ऑर्गेनिज्म में, किसी भी प्लांट में जो हमको बाहर से आपको मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स दिख रहे हैं, आपको क्या दिख रहा है बैठे, बोला सर प्लांट की हाइट ऐसी है, हाँ बिल्कुल मॉर्फोलॉजिकल है। फ्लावर कलर ऐसा है, बिल्कुल मॉर्फोलॉजिकल है। फ्रूट का शेप ऐसा है, भाई फ्रूट कैसा होता है, लंबा हो सकता है, गोलाकार, कुछ भी हो सकता है फ्रूट, तो कैसा है साइज के, बल्कि जितने भी कैरेक्टर आपको दिख रहे हैं तो सब क्या होते हैं, तो आंसर फिनोटाइप। अब आपको ऐसे कोई प्लांट लंबा दिख रहा है, कोई प्लांट जो है लंबा दिख रहा है कि नहीं, तो लंबे दिखने के पीछे उसके पीछे जिम्मेदार या तो ये हो सकता है, या तो प्लांट इसके कारण लंबा हो सकता है, हाँ या ना, या प्लांट जो है इनके कारण लंबा, या तो इसके कारण लंबा है, हाँ या ना, या फिर क्या है इसके कारण। तो हमको ये क्या उसका बाहर से हमको डीएनए दिख रहा है, जीन्स दिख रही है क्या, बताओ क्या बाहर से कोई प्लांट की जीन देख के हम बता सकते हैं इसकी जीन ऐसी? नहीं बता सकते ना, बाहर से देखकर बता सकते हैं क्या? नहीं बता सकते। क्लियर है? तो किसी भी फिनोटाइप का जो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन है, जीन, ये इन्हें हम कहते हैं जीनोटाइप। इन्हें क्या बोलते हैं हम? जीनोटाइप कहते हैं। ये क्या है? जीनोटाइप है। बात समझ में आ गई? ये क्या है? जीनोटाइप है। ठीक है, ऐसे स्मॉल टी स्मॉल टी, ये क्या है? तो आंसर ये बाहर से हमको दिखेगा ड्वार्फ, प्लांट हमको दिखेगा ड्वार्फ, तो ये क्या है? जीनोटाइप। बात समझ में आ गई? तो किसी भी फिनोटाइप के लिए जो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन होता है, आनुवांशिक संगठन होता है, उसे क्या बोलते हैं हम, याद रखेंगे आप फिनोटाइप। जैसे शादियों के अंदर ध्यान से सुनना, मैं सिर्फ एग्जांपल बता रहा हूँ कि शादियों के अंदर दुल्हन बहुत तैयार होती है, है कि नहीं, बहुत सुंदर दिखती है, उसके पीछे जिम्मेदार कौन है, इतनी सुंदर क्यों दिखती है? उसके पीछे बहुत सारे कॉस्मेटिक्स होती है, क्रीम्स होती है, या सुनो तो जो क्रीम समझ लो क्या है, जीनोटाइप, इसके कारण ही हमको दिख रहा है। ऐसे यहाँ पर ये जो हमको ये फिनोटाइप नजर आ रहा है, इसके पीछे जीन्स कौन है, इसके पीछे कौन सी जीन जिम्मेदार है, उसी को हम जीनोटाइप कहते हैं। ये जीनोटाइप है, ये ये जो दिख रहा है ये क्या है, ये बोले सर ये फिनोटाइप है। क्लियर? देखो तो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन और genetic makeup of an organism for a particular character. कोई कैरेक्टर हमने ले लिया कि वही प्लांट की हाइट है, तो इस हाइट के लिए कौन कौन सी जीन उसमें होगी, तो वो जीन्स जो है जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन है, उसका जो डीएनए है, उसे हम क्या बोलते हैं, जीनोटाइप कहते हैं। द जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन और genetic makeup of an organism for a particular character, it is known as the, इसे हम क्या कहते हैं, जीनोटाइप कहते हैं। क्लियर है, बात समझ में आ गई? उसे क्या बोलेंगे, जीनोटाइप कहेंगे। तो genotype and phenotype term is given by Johnson, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये दोनों टर्म किसने दी, जॉनसन ने। ये दोनों टर्म किसके द्वारा प्रपोज की गई, जॉनसन के द्वारा प्रपोज की गई है। और जो कौन सी टर्म, ठीक है, कौन सी टर्म, तो आंसर अभी थोड़ी देर पहले हमने जीन, है ना, अरे जीन टर्म पढ़ा था जीन, तो gene term also pure line theory by Johnson, pure line theory है, प्योर लाइन थ्योरी आगे हम प्लांट ब्रीडिंग में मैंने पढ़ा दी है वैसे पहले वाले बच्चों को कल परसों ही, जॉनसन। तो बताओ यहाँ तक क्लियर है सभी को, यस और नो?
जीनोटाइप फिनोटाइप आपको सभी को समझ में आ रहा है? ये आपको दिख रहा होगा, देखो यहाँ पर कि सर ये देखो हमको कैसा दिख रहा है, पर्पल है ना, कलर का दिख रहा है कि नहीं, ये क्या है? तो जो कलर का दिख रहा है आपको ये फिनोटाइप है। अरे दिख रहा है भाई वॉयलेट कलर तीन, तो ये क्या है, तीन जो फिनोटाइप है और ये जीनोटाइप है, ये इसका जीनोटाइप है। ये आपको दिख रहा है, ये सब क्या है, ये चूहा कैसा दिख रहा है, मक्खी कैसी दिख रही है, ये सब क्या है, दिख रहे हैं बाहर से, तो ये सब क्या है, फिनोटाइप। ये देखो जीन, क्रोमोसोम, ये सब हमको दिखते नहीं, ये क्या है, जीनोटाइप होता है। अब आपको समझ में आ रहा होगा, बता क्लियर यहाँ तक सभी को, यस और नो? Hemizygous term also given by, है ना, वेटसन, सारे टर्म वो वेटसन ने दिए, एलील टर्म आल्सो वेटसन ने दिए। क्लियर यहाँ तक सभी को बताएं एक बार कमेंट सेक्शन में बताइए कि यहाँ तक सभी को क्लियर है, यस और नो बताएं, बताइए यस और नो, क्लियर है सभी को? क्या किसी को कुछ डाउट है भाई? ये एग्जाम में मोस्ट इंपोर्टेंट टर्मिनोलॉजी जो एग्जाम में जेनेटिक्स में हमेशा आपसे पूछी जाएगी। होमोजाइगस क्या है, हेट्रोजाइगस क्या है, हेमीजाइगस क्या है, फिनोटाइप, जीनोटाइप, जीन, ये सब मोस्ट इंपोर्टेंट कंसेप्ट है। क्या सभी को क्लियर है ये? आगे हम बढ़ाएं, बताएं, आगे बढ़े हम, बताइए। देखो अगला कंसेप्ट है ये फिनोकॉपी। अगला कंसेप्ट कौन सा, फिनोकॉपी क्या होता है? देखो फिनोकॉपी का मतलब, देखो भाई फिनोकॉपी का मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनना। फोटोकॉपी मतलब फिनोकॉपी समझ सकते हो, फोटोकॉपी जैसा, फोटोकॉपी जैसा। तो फिनोकॉपी क्या है कि दो अलग अलग जीनोटाइप, इस प्लांट का सपोज जीनोटाइप ए है, है मान लो इस प्लांट का जीनोटाइप ये है, दो अलग अलग जीनोटाइप वाले प्लांट्स को या कोई भी ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, इनको हम अलग अलग एनवायरमेंटल कंडीशन में ग्रो करते हैं। जैसे इसको इंदौर में उगाया, इसको आपने कहाँ उगाया, इंदौर में, इंदौर की क्लाइमेटिक कंडीशन में ग्रो किया। इसको कहाँ ग्रो किया, साउथ के अंदर, जैसे मान सकते हो आप तमिलनाडु के अंदर कोई भी शहर मान लो चेन्नई के अंदर आपने ग्रो किया, तो यहाँ का चेन्नई का जो है मौसम अलग है, क्लाइमेट है, इंदौर का अलग क्लाइमेट है, ठीक है कि नहीं। तो हम अलग अलग डिफरेंट जीनोटाइप वाले प्लांट्स को, डिफरेंट जीनोटाइप वाले ऑर्गेनिज्म को अगर हम अलग अलग जीनो अलग अलग एनवायरमेंटल कंडीशन में रखते हैं, अगर वो सेम फिनोटाइप, अगर ये दिखने में एक जैसे हैं दोनों प्लांट, दोनों का जीनोटाइप अलग है, दोनों अलग अलग एनवायरमेंटल कंडीशन में, लेकिन अगर ये दोनों दिखते एक जैसे हैं, इन दोनों का फिनोटाइप एक जैसा हो, इन दोनों का फिनोटाइप एक जैसा हो, तो ये आपस में क्या होते हैं, एक दूसरे के फिनोकॉपी, इन्हें हम फिनोकॉपी कहते हैं। मतलब फोटोकॉपी है एक दूसरे के, रहते अलग अलग जगह हैं, इनका जीनोटाइप, लेकिन दोनों दिखते एक जैसे हैं, तो इसे क्या बोलते हैं, फिनोकॉपी कहते हैं, एक दूसरे के फिनोकॉपी है, इसे क्या बोलेंगे हम, फिनोकॉपी।
क्लियर है? देखो it different genotypes are placed in different environmental conditions then they produce the same phenotype. अगर वो एक जैसे दिखते हैं, लेकिन अलग अलग जीनोटाइप वाले प्लांट्स है ना को हम अलग अलग एनवायरमेंटल कंडीशन में रखते हैं, अगर वो सेम फिनोटाइप क्या करते हैं, सेम फिनोटाइप प्रोड्यूस करते हैं, तो उसे क्या बोलते हैं हम, फिनोकॉपी कहते हैं। Then this genotypes are said to be phenocopy to each other. तो एक दो एक दूसरे के क्या होंगे, फिनोकॉपी होंगे, फोटोकॉपी होगा ना एक दूसरे के, बाहर से तो एक जैसे दिख रहे हैं। बताइए क्लियर है यहाँ तक सभी को, यस और नो? अरे हाँ या ना। चलिए आगे बढ़े हो। अब हाइब्रिड विगर या हेट्रोसिस, ये अपन आज ही पढ़ने वाले हैं प्लांट ब्रीडिंग में ये वाला टॉपिक, हेट्रोसिस को डिटेल में। हाइब्रिड विगर क्या होता है, हेट्रोसिस क्या होता है। देखो भाई एफ वन जानते हो, एफ वन सभी लोग जानते होंगे, एफ वन जानते हैं। ये देखो मेल फीमेल, हम मेल और फीमेल के बीच क्रॉस कराते हैं, जैसे जो सन, है ना पहली जो जनरेशन है इसको हम एफ वन कहते हैं, क्या बोलते हैं, एफ वन। तो इस एफ वन जनरेशन जो है, है ना, इस एफ वन का अपने दोनों पेरेंट्स है ना, पेरेंट्स से अच्छा होना, एफ वन का अपने दोनों पेरेंट्स से अच्छा होना, सिंपल भाषा में भैया बच्चों का अपने माता पिता से अच्छा होना, सुपीरियर होना, उसे हम हेट्रोसिस कहते हैं, उसे हम हाइब्रिड विगर कहते हैं, ठीक है ना। किसका, एफ वन का, ये जो पहली जनरेशन है इस एफ वन का अपने पेरेंट्स से क्या होना, सुपीरियर होना, उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम हेट्रोसिस कहेंगे। देखो यहाँ पर लिखा है, लिखा है superiority of offspring over its parent, it is called the heterosis या हाइब्रिड विगर। बात समझ में आ गई? किसको रिपीट करना है, कामनी सिंह, कौन सा फिनोकॉपी को रिपीट करना है क्या, फिनोकॉपी वाले कंसेप्ट को रिपीट करना है क्या, बताओ एक बार। फिनोकॉपी वाले कंसेप्ट को हमको रिपीट करना है क्या? अब एक बार कमेंट बताइए क्या हम फिनोटाइप को एक बार रिपीट करें, फिनोकॉपी वाला जो कंसेप्ट है इसको रिपीट करना है क्या? ओके देखो फिनोकॉपी वाला कंसेप्ट मैंने आपको ये बताया था कि दो अलग अलग डिफरेंट जीनोटाइप वाले प्लांट्स को ना, ये प्लांट अलग है इसका जीनोटाइप ये था, ये जो प्लांट है इसका जीनोटाइप अलग है, मतलब अलग अलग जीनोटाइप वाले जो जीनोटाइप या प्लांट को हम अलग अलग इन्वायरमेंटल कंडीशन में ग्रो करते हैं। ऐसे मान लो कि भैया एक लड़का यहाँ रहता है, एक वहां है, दूसरा साउथ में रहता है, लेकिन ये लड़का अलग है वो दूसरा, लेकिन दोनों की शक्ल एक जैसी मैच हो रही है। एनवायरमेंटल कंडीशन कारण कुछ ऐसा हुआ कि दोनों की शक्ल बिल्कुल मैच हो रही है, तो इसे बोलते हैं कि आपस में एक दूसरे के फिनोकॉपी है। जब हम अलग अलग ना डिफरेंट जीनोटाइप वाले प्लांट्स को अलग अलग एनवायरमेंटल कंडीशन में रखते हैं तो इससे है ना, अगर वो दोनों एक जैसे देखें, एक जैसे फिनोटाइप प्रोड्यूस करते हैं, मतलब एक जैसी हाइट है दोनों की, एक जैसे फ्लावर दिख रहे हैं दोनों में, तो इसका मतलब है दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, फिनोकॉपी होते हैं। इन दोनों को आपस में क्या बोलेंगे, फिनोकॉपी कहते हैं। चलिए अब आगे समझ में बताएं, अब आगे समझें, अब आ गया समझ में, यस और नो बताओ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैंने आपको क्या बता रहा था, हेट्रोसिस, है ना। तो भाई ये जो एफ वन होता है ना, एफ वन, इस एफ वन का अपने पेरेंट से सुपीरियर होना, जिसे हम हेट्रोसिस कहते हैं, इसको हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे इस टॉपिक को, आज ही पढ़ेंगे, प्लांट ब्रीडिंग के अंदर आएगा हेट्रोसिस, बहुत अच्छा बड़ा टॉपिक है ना, हाइब्रिड वेराइटी। तो हेट्रोसिस कंडीशन जो होती है ना, हेट्रोसिस कंडीशन, तो याद रखना हेट्रोसिस का कारण होता है हेट्रोजाइगोसिटी। ये जो बच्चे अच्छे दिख रहे हैं ना, ये क्यों दिख रहे हैं, हेट्रोजाइगोसिटी। हेट्रोसिस का कारण होता है हेट्रोजाइगोसिटी, मतलब ये अलग अलग जीन्स का प्रेजेंट होना, ना, कैपिटल आर एस, अलग अलग जीन्स का प्रेजेंट होना। तो हेट्रोसिस का कारण क्या होता है, हेट्रोजाइगोसिटी होता है। तो hybrid vigour can be maintain for long time in vegetative propagated, मतलब जो वेजिटेटिव प्रोपोगेटेड क्रॉप्स जैसे पोटैटो है, शुगर कैन है, बनाना है, इनमें हम इस कैरेक्टर, इस वाले जो फीचर है हेट्रोसिस को हम लंबे समय तक मेंटेन करके रख सकते हैं। क्लियर। अब मोस्ट इंपोर्टेंट, ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है ना। अगर इस कैरेक्टर में कमी हो जाए, देखो hybrid vigour can be lost by inbreeding, अगर हम सेल्फिंग करने लगे, देखो हाइब्रिड विगर या हेट्रोसिस आता है क्रॉस पोलिनेशन से, समझने के बाद अगर क्रॉस पोलिनेशन करोगे, क्रॉस पोलिनेशन मतलब अलग अलग डिफरेंट जीनोटाइप के बीच अगर हम क्रॉस करते हैं, उसके कारण क्या होता है कि नए कैरेक्टर के आने चांसेस आना ज्यादा होता है, नए कैरेक्टर। मैं आपको बहुत ही सिंपल भाषा में आपको समझाता हूँ। आप हमारे समाज में जब शादी होती है, सामान्य तौर पर शादियां जब होती है तो चार गोत्र में शादी नहीं होती, गोत्र में लाए जाते हैं शादी से पहले, हाँ है ना, शादियों से पहले गोत्र में लाए जाते हैं। तो चार गोत्रों में शादी नहीं होती, कौन से, एक आपका खुद का गोत्र, एक आपकी मम्मी का गोत्र है, एक फिर मामा के यहाँ मिलाया जाता है, ऐसे चार गोत्र मिलाए जाते हैं कि नहीं, मामा का या नानी का, ऐसे चार गोत्र मिलाए जाते हैं, यस और नो। इन चार गोत्रों में शादी नहीं होती, नहीं होती है ना? अरे होती है क्या बताओ, सेम गोत्र में क्या लड़का लड़की की शादी होती है? नहीं होती है। हिंदू धर्म में ऐसा नहीं होता ना, नॉर्थ इंडिया में ऐसा नहीं होता है ना, नॉर्थ इंडिया में ऐसा नहीं होता, ठीक है, नॉर्थ इंडिया में नहीं होता। हाँ, महाराष्ट्र में मामा लड़की, मामा का लड़का, बुआ की लड़की वहां चल जाता है, साउथ में जाता है, ऐसे नॉर्थ इंडिया, मध्य प्रदेश, राजस्थान, यूपी, बिहार में नहीं होता है। सामान्य तौर पर यहाँ पर ऐसा होता है, गोत्र को छोड़कर शादियां होती है। तो देखो सेम गोत्र का मतलब क्या है, क्या कंसेप्ट है, वो शादियां सेम गोत्र में क्यों नहीं होती? तो ये कंसेप्ट है कि हमेशा ये समझा जाता है कहीं ना कहीं ये कभी ना कभी आपस में एक ही है ना फैमिली के मेंबर रहे होंगे, आपस में भाई बहन है, ये, ये समझा जाता है। अगर सेम गोत्र का कोई है तो ये समझा जाता है कि भाई ये आपस में कभी कभी ना कभी एक ही फैमिली के मेंबर रहे होंगे, इनके पूर्वज, इनके जो पूर्वज होंगे कभी ना कभी एक ही फैमिली के होंगे, फिर धीरे धीरे समाज आगे बढ़ा, फैलते चले गए भाई, आगे फैला हो गया ना जैसे धीरे, लेकिन कभी ना कभी ये एक ही फैमिली के मेंबर रहे होंगे तो आपस में भाई बहन समझा जाता है। तो उनमें शादियां नहीं करती, क्योंकि भाई अगर उनमें शादी करते हैं तो क्या होता है, नए कैरेक्टर आने के चांसेस कम होते हैं, सेल्फिंग बोला जाएगा उसको। तो यहाँ प्लांट ब्रीडिंग में क्या होता है, अगर हम सेल्फ पोलिनेशन कराते हैं, एक ही प्लांट के उसी के पोलन उसी पर डालेंगे तो नए कैरेक्टर आने के चांसेस कम होते हैं।
इसलिए अगर देखो हेट्रोसिस लाना है नए कैरेक्टर, तो हमेशा क्या करना चाहिए, इंटरकास्ट मैरिज, अलग अलग जातियों में शादी करो भाई, नई पीढ़ी नई क्या आएंगे, कैरेक्टर आएंगे अलग अलग। तो ऐसे ही अगर आपको हेट्रोसिस चाहिए, नए कैरेक्टर चाहिए, तो हमको क्रॉस पोलिनेशन कराना पड़ता है। अगर हम सेल्फिंग कराते हैं तो क्या होगा, फिर धीरे धीरे कैरेक्टर कम होने लगते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी आती है जिसका नाम होता है इनब्रीडिंग डिप्रेशन। क्या होता है, इनब्रीडिंग डिप्रेशन। क्या होता है कि जो क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप होती है ना, क्रॉस पोलिनेटेड, कौन सी क्रॉप, तो आंसर क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप, याद रखेंगे आप। क्रॉस पोलिनेटेड जो क्रॉप्स होती हैं, अगर उनमें हम सेल्फिंग कराएं, अगर उनके अंदर हम सेल्फिंग करा देते हैं जानबूझकर, देखो नॉर्मली तो क्या है, क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप है भाई, क्रॉस पोलिनेशन होना चाहिए, लेकिन हम जानबूझकर सेल्फिंग करा दें उसमें, जैसे मक्का है क्रॉस पोलिनेशन होता है, लेकिन हम सेल्फिंग करा दें आर्टिफिशियली, हम करा सकते हैं, उसी प्लांट के पोलन में उसी पर डलवा दें, हाथ से तोड़ के आप डाल सकते हो, बिल्कुल डाल सकते हैं। तो देखो क्रॉस पोलिनेशन करने से, मतलब क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप में अगर सेल्फिंग करने से, इनब्रीडिंग करने से, इसमें धीरे धीरे आप कैरेक्टर नए नहीं आएंगे, धीरे धीरे कैरेक्टर की हानि होगी, लॉस होगा। तो है ना, कैरेक्टर का लॉस होना, हाइब्रिड विगर का लॉस होना, हेट्रोसिस का कम होना, इसे हम कहते हैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन। क्या कहते हैं, इनब्रीडिंग डिप्रेशन कहते हैं। Hybrid vigour can be lost by the inbreeding depression, है ना, इनब्रीडिंग या सेल्फिंग, बिकॉज इनब्रीडिंग लिखा है तो इनब्रीडिंग इंड्यूस द होमोजाइगोसिटी, होमोजाइगोसिटी के कारण क्या होता है, इनब्रीडिंग, तो इसे क्या बोलते हैं हम, ये जो कैरेक्टर लॉस हो रहा है ना, इसे हम कहते हैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन। क्या बोलते हैं, इनब्रीडिंग डिप्रेशन। बात समझ में आई, उसे क्या बोलेंगे हम, इनब्रीडिंग डिप्रेशन कहते हैं। यहाँ पर लिखा है ना इनब्रीडिंग डिप्रेशन, ये लिखा देखो क्या लिखा है कि भैया कैरेक्टर का कम होना है ना, हाइब्रिड का बिगर का कम होना, हेट्रोसिस का होना, या फिटनेस की कमी आना ड्यू टू सेल्फिंग के कारण। अगर क्रॉस पोलिनेटेड, हमेशा याद रखना मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप में अगर हम सेल्फिंग कराते हैं तो क्या होता है, कैरेक्टर में कमी आती है, उसे हम क्या कहते हैं, इनब्रीडिंग डिप्रेशन कहते हैं। देखो loss of hybrid vigour due to the inbreeding, it is called the inbreeding depression. Inbreeding depression हमेशा क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप में होता है, सेल्फिंग है ना, सेल्फ पोलिनेटेड में नहीं होता। अगर आप सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप में और सेल्फिंग कराओगे तो उसमें क्या बढ़ती है, प्यूरिटी, शुद्धता बढ़ती है। अब गेहूं जो है, व्हीट, हमारी सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप है, अगर आप उसमें और सेल्फ क्या कराओगे, सेल्फ पोलिनेशन कराओगे तो उसमें होमोजाइगोसिटी बढ़ती है। तो इनब्रीडिंग करने से क्या होता है, हमेशा होमोजाइगोसिटी बढ़ती है और क्रॉस पोलिनेशन करने से हेट्रोजाइगोसिटी बढ़ती है। क्लियर यहाँ तक सभी को बताओ, याद रखना। देखो मैं आपको बता देता हूँ, सेल्फिंग को ही इनब्रीडिंग कहते हैं ना, सेल्फिंग को ही हम इनब्रीडिंग कहते हैं, सेल्फिंग को ही क्या बोलते हैं हम, इनब्रीडिंग। क्लियर, सेल्फिंग को ही इनब्रीडिंग। आप सेल्फिंग जितनी ज्यादा करोगे होमोजाइगोसिटी इंक्रीज होगी। क्या इंक्रीज होगी, होमोजाइगोसिटी इंक्रीज होगी। क्लियर। अगर आप क्या करोगे, क्रॉस पोलिनेशन, अगर हमको क्या करना है, क्रॉस पोलिनेशन, क्या करना है, क्रॉस पोलिनेशन, तो क्या होगा, हेट्रोजाइगोसिटी इंक्रीज होगी। ठीक है, याद रखना क्रॉस पोलिनेशन से हेट्रोजाइगोसिटी इंक्रीज होती है।
बताएं यहां तक। सेल्फिंग मतलब सेल्फ पोलिनेशन। अरे ये सेल्फिंग है भाई, एक प्लांट है, एक, एक ही फ्लावर के पोलन ग्रेन उसी फ्लावर की स्टिग्मा पर अपन अगर चले जाते तो यही तो है ना, एक फ्लावर है, ठीक है, उसी एक ही सेम फ्लावर के पोलन ग्रेन सेम फ्लावर की स्टिग्मा पर ये जो है ना ये यहाँ आ जाए, तो ये सेल्फ पोलिनेशन है। एक ही फ्लावर के पोलन ग्रेन उसी फ्लावर की स्टिग्मा पर जर्मिनेट हो जाते हैं, पोलिनेशन करते हैं, इसे हम सेल्फिंग कहते हैं। बात समझ में आ गई? अरे हाँ है ना, अरे इसे सेल्फिंग कहते हैं ना, ये सेल्फिंग। क्रॉस में दूसरा, अगर ये पोलन ग्रेन किसी दूसरे फ्लावर के ऊपर चले जाएं, ये पोलन ग्रेन जो है कहीं दूसरे फ्लावर के ऊपर चले जाएं तो ये क्रॉस पोलिनेशन है। क्लियर सभी को? यहां तक क्लियर होगा बताओ, यस और नो? ये भाई father of genetics Gregor Johann Mendel. Maize, तो maize is the cross pollinated crop, maize में क्रॉस पोलिनेशन होता ना। यहां तक क्लियर है? चलिए अब हम आगे बात करते हैं मेंडलिज्म के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? मेंडलिज्म। क्या डाउट है भैया? आर जी रावत। हिंदी मीडियम की क्लास की टाइमिंग भैया सुबह है, सुबह नौ से आना आप साढ़े दस बजे, फिर साढ़े ग्यारह से अपनी एक बजे तक, दो है ना क्लास वहाँ चलती है हिंदी मीडियम की। आज तो आप रिकॉर्डेड लेक्चर देख सकते हैं सोइल साइंस और का एक्सटेंशन का। चलिए अब हम आगे बात करते हैं मेंडलिज्म के बारे में। किसके बारे में? मेंडल। थोड़ा समझ लो मेंडल कौन था, क्या था, इसके बारे में कहानी। तो ये फादर है, ये व्यक्ति क्या था है ना, ये पुजारी था। पुजारी का मतलब चर्च में मोम कहते हैं ना, ठीक है, फादर जिसे हम कहते हैं, पुजारी था। साइंस में साइंस का टीचर भी था, मैथ्स वगैरह अच्छा था, स्टैटिक्स वगैरह इसकी पढ़ाता भी था। तो अपने घर जहाँ रहता था वहाँ साथ में क्या करता, मटर के जो है वो अगर मेंडल साहब क्या करते, एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, ठीक है। तो मेंड आपसे पूछेंगे मेंड है ना, मेंडल कहाँ के थे रहने वाले, कभी कभी एग्जाम में पूछ लेते, व्यापम कुछ भी पूछ लेता है। देखो भाई ये पूछ लेगा मेंडल कब पैदा हुआ था, कब मरा था, तो हमको पता होना चाहिए मेंडल कब पैदा हुआ कब मरा, बिल्कुल सीधी सीधी। तो एग्जाम में पूछ लेते हैं ना। Experiment on perform by Mendel on genetics and description of mechanism of heredity, ठीक है ना, हेरिडिटी के ऊपर डिस्कवरी की इन्होंने, and process and formulation of principles is known as the Mendelism. तो भाई मेंडल ने क्या किया, आपसे अगर कोई पूछता है मेंडल ने क्या किया, एक शब्द में आंसर बताओ, तो आपको हमेशा आंसर दिया कि लॉ ऑफ हेरिडिटी किसने दी, मेंडल ने। अगर आपसे कोई पूछता है कि मेंडल ने आखिर क्या किया था, तो आपको एक शब्द में आंसर देना है कि मेंडल के द्वारा भैया कुछ नियम दिए गए थे। कौन से नियम? लॉ ऑफ हेरिडिटी या लॉ ऑफ इनहेरिटेंस। हमेशा क्या याद रखना है कि लॉ ऑफ हेरिडिटी है ना, मेंडल ने क्या दिए, लॉ ऑफ हेरिडिटी। मेंडल ने क्या दिए, लॉ ऑफ हेरिडिटी, क्लियर। या फिर इन्हों को बोलते हैं लॉ ऑफ इनहेरिटेंस। तो मेंडल ने यही काम किया ना, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस या लॉ ऑफ हेरिडिटी मेंडल के द्वारा प्रपोज किए गए। चलिए आगे बढ़े।
मेंडल का पूरा नाम था भाई ग्रेगर जॉन मेंडल। 1822 में पैदा हुए, अठारह में डेथ हो गई थी, ठीक है। पैदा कब हुए थे? 22 जुलाई अठारह को। कहाँ? ऑस्ट्रिया, ठीक है। कहाँ पर पैदा हुए थे? ऑस्ट्रिया देश है, यूरोप के अंदर एक देश है ऑस्ट्रिया, जहां पर द वेटिकन सिटी है, दुनिया का सबसे छोटा देश द वेटिकन सिटी, जहां पर रहते हैं पोप फ्रांसिस। कभी सुना है ईसाइयों के सबसे बड़े धर्मगुरु को हम पोप फ्रांसिस कहते हैं कि नहीं? तो जो पोप है तो कहाँ रहते हैं? The Vatican City, Austria, the Vienna. Vienna इनकी राजधानी है ना ऑस्ट्रिया देश की। सुना है क्या आपने ऑस्ट्रिया के बारे में? सुना होगा शायद। ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रिया यूरोप में है ना। कहाँ पर? यूरोप के अंदर, जहां पर द वेटिकन सिटी वियना शहर के अंदर एक है ना। चलिए, शायद आपने सुना होगा वेटिकन सिटी के बारे में। तो तो मेंडल ने किसके ऊपर, मेंडल जो था ना, तो चर्च जो है ना भाई ईसाई थे वहां पर, अधिकतर यूरोप में कौन है? ईसाई तो है। Mendel worked on the Augustine monastery as a monk लिखा है ना, मोंक मतलब होता है पुजारी, एज ए पंडित थे ना। एक भैया चर्च के अंदर क्या करते थे, पुजारीगिरी का काम करते थे ब्रून सिटी के अंदर। साथ साथ में लगे रहते थे थोड़ा टाइम पास करने के लिए। अब देखो ध्यान से, ध्यान से सुनना। अठारह सौ छप्पन सत्तावन जब भारत में यहाँ क्या चल रही थी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति चल रही थी, ये इनका अलग चल रहा था। अठारह सौ सत्तावन है ना, छप्पन सत्तावन के अंदर ही स्टार्टेड एक्सपेरिमेंट, ठीक है, historical experiment on the heredity on garden pea. Garden pea के ऊपर उन्होंने एक्सपेरिमेंट, पाइसम सैटाइवम के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए। His experiment work continue on the pea plant till 1963 तक उनका एक्सपेरिमेंट चला। अठारह सौ छप्पन सत्तावन से स्टार्ट हुआ, तिरसठ तक चला। फिर उन्होंने 19, याद रखना, अठारह सौ छियासठ के अंदर, ये मोस्ट इंपोर्टेंट डेट, ठीक है ना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट डेट है, कौन सी, ये वाली। अब ध्यान से सुनना, मेंडल ने इतनी सारी रिसर्च की, ये दुनिया को कैसे पता चला? या आप कोई रिसर्च करो, ये दुनिया को पता कैसे चलता होगा? आपने एमएससी में कोई रिसर्च पेपर का भी लिखा हो, थीसिस लिखते हैं पर रिसर्च पेपर लिखते हैं, ये दुनिया को पता कैसे चलती है? तो हम उस रिसर्च पेपर को क्या करते हैं, पब्लिश करते हैं। अगर आप में से कोई व्यक्ति एमएससी किया है तो उसने अगर रिसर्च पेपर लिखा होगा तो रिसर्च पेपर हम पब्लिश करते हैं अलग अलग जर्नल्स के अंदर। अगर एग्रोनॉमी के स्टूडेंट है तो उसने एग्रोनॉमी को कोई जर्नल चुना होगा, प्लांट ब्रीडिंग वाले ने प्लांट ब्रीडिंग के लिए, ठीक है ना। सो अलग अलग जर्नल्स चलते हैं, आपको थोड़ा बहुत उनके बारे में नॉलेज होगा। जर्नल्स चलते हैं तो पूरी दुनिया उनके फिर देखती है। अगर जो भी टॉपिक मेरे को पढ़ना है हम इंटरनेट पर सर्च करते हैं, जर्नल के बारे में जानकारी आ जाती है, ऐसे पता चल जाता है, ठीक है ना। तो देखो वैसे याद नहीं करना, एक बार सुन लो इसको, बस इसको सुन लो क्या है ना, इसको याद नहीं करना, बस एक बार आपको सुनना है, इंपॉर्टेंट बता दूं। याद क्या करना है, याद क्या करना है भैया, किस प्लांट पर स्टडी की थी याद करना है, किस पर, तो मटर पी प्लांट के ऊपर स्टडी की थी। कब से स्टार्ट की थी, छप्पन से लेकर सत्तावन से तिरसठ तक स्टडी चली। और क्या इंपॉर्टेंट देखो, the result of his experiment was published in the science journal. ये जर्नल का नाम है, हर अलग अलग पत्र जो जर्नल्स होते हैं उनके नाम होते हैं, तो इनका नाम है जर्नल का नेचर फॉर सेंडर वेरी, ये वहां की जर्मन लैंग्वेज में था, ठीक है ना। This journal was German language, ठीक है ना, ये जर्मन लैंग्वेज है।
तो हमको याद नहीं करना क्या था, है ना। अब most important, the journal was published by इस सोसाइटी के द्वारा, द नेचुरल सोसाइटी ऑफ, है ना, ब्रूनो। जैसे आप सुनते होंगे एग्रोनॉमी जनरल, तो पब्लिश किससे होता है? एग्रोनॉमी सोसाइटी के द्वारा, इंडियन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी के द्वारा पब्लिश होता है। तो सोसाइटी पब्लिश करती है, ये सोसाइटी ये जनरल का नाम है। हमको मोस्ट इंपोर्टेंट है टॉपिक का नाम। इन्होंने जो पूरी रिसर्च की थी, उस रिसर्च पेपर जो पब्लिश किया था, उस रिसर्च पेपर का नाम क्या था, उस टॉपिक का नाम क्या था, वो एग्जाम में पूछा जाता है। देखो मेंडल ने जो रिसर्च की, सारी कुछ लिखा, दुनिया को बताया, उन्होंने जो रिसर्च पेपर पब्लिश किया उसका नाम क्या था, याद रखना, एक्सपेरिमेंट इन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है ना। मेंडल की जो रिसर्च है किस नाम से पब्लिश हुई, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, एक्सपेरिमेंट ऑन, ठीक है ना, प्लांट हाइब्रिडाइजेशन। ये कब पब्लिश हुए, याद रखना, अठारह सौ छियासठ के अंदर। तो लॉ ऑफ हेरिडिटी, आपसे अगला क्वेश्चन ये मोस्ट कि लॉ ऑफ हेरिडिटी और लॉ ऑफ वेरिएशन किस, है ना, लॉ ऑफ हेरिडिटी और लॉ ऑफ इनहेरिटेंस कब पब्लिश हुए, कब दुनिया को पता चला? अठारह सौ छियासठ। तो पता तो अभी भी नहीं चला, पता तो नाइनटीन हंड्रेड के बाद बात चलता है। लेकिन अगर आपसे पूछता है कि मेंडल ने किस ईयर में लॉ ऑफ इनहेरिटेंस दिए, तो ये लगाना है ना सिक्सटी सेवन, ये वाला सिक्सटी सिक्स। बात समझ में आ रही है? आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा कि Mendel give the law of inheritance in which year, तो ईयर क्या लगाओगे, ये लगाओगे ना। बात समझ में आ गई? ईयर क्या लगाना है? मेंडल ने जो लॉ ऑफ इनहेरिटेंस दिए ना, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस कब दिए लॉ ऑफ इनहेरिटेंस? भाई लॉ ऑफ इनहेरिटेंस जो है अठारह सौ छियासठ के अंदर। क्लियर है? याद रखना मेंडल के नियम कब भाई आए, तो लॉ ऑफ इनहेरिटेंस याद रखेंगे आप अठारह सौ छियासठ के अंदर। मेंडल की हुई मृत्यु, ठीक है ना, उस समय मेंडल को दुनिया में कोई नहीं जानता था। मेंडल की हो गई डेथ, कब हो गई? अठारह सौ चौरासी को, ठीक है। इसके मरने के सोलह साल बाद, इनके मरने के सोलह साल बाद तीन साइंटिस्ट फिर आते हैं, और तीनों का अलग अलग है ना, तीनों अलग अलग कंट्री के रहने वाले, ठीक है ना, तीनों अलग अलग कंट्री के, तीनों अलग अलग है ना फील्ड, अलग अलग जो है क्रॉप पे ऊपर काम कर रहे हैं, और तीनों का जो रिजल्ट निकलता है ना वो वही आता है जो जेनेटिक्स मेंडल ने निकाला था। उस समय मेंडल की कोई बात नहीं मान रहा था कि जीन्स कैसे आगे जाती है, कैसे काम करती है ना, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस उन्होंने दिए थे। लेकिन इनके मरने के सोलह साल बाद, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई एग्जाम्स में आ चुका है। तो देखो पहला इंपोर्टेंट क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन कैसे आएगा कि भाई ये क्वेश्चन ही लिख लो आप डायरेक्ट, है ना, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस किसने दिए, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस किसने दिए। आपसे एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि लॉ ऑफ इनहेरिटेंस जो है या लॉ ऑफ हेरिडिटी किसके द्वारा प्रपोज किए गए, तो इसका आंसर तो आप लगा दोगे मेंडल ने दिए, ठीक है ना, मेंडल के द्वारा दिए गए। कब दिए? अठारह सौ छियासठ में। एक ये क्वेश्चन होगा हमारे लिए इंपॉर्टेंट। जब मेंडल मर गया तब इसके बाद, है ना, मेंडल भाई मर गए, इसके बाद क्या हुआ सुनो, क्या इनके मरने के सोलह साल बाद, कितने सिक्सटीन ईयर बाद, नाइनटीन हंड्रेड में तीन साइंटिस्ट आते हैं और ये क्लेम करते हैं कि मेंडल के द्वारा जो डिस्कवरी की गई थी वो बिल्कुल करेक्ट थी, भाई ये आदमी सही कह रहा था। तो रीडिस्कवरी ऑफ मेंडल लॉ ऐसा आता है ना, मेंडल के नियम जो है इनको बोलते हैं लॉ। तो रीडिस्कवरी ऑफ मेंडल लॉ कब पब्लिश हुई, रीडिस्कवरी ये एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है, रीडिस्कवरी ऑफ मेंडल लॉज।
ठीक है भाई, दोबारा से दुनिया को बताया नहीं कि नहीं यार मेंडल को भाई गलत सही कह रहा था, है ना, आप मान नहीं रहे थे लोग, लेकिन मेंडल के नियम बिल्कुल सही थे, हमारे रिजल्ट यही सेम आया जितना मेंडल का था। तो उन्होंने क्रेडिट खुद का नहीं लिया, बारह तो था क्रेडिट खुद ले लेते लोग, बोले उसने कुछ नहीं किया, सब हमने किया है, वो तो गलत कर रहा था सब कुछ। इन्होंने बोला कि नहीं, हमने जो एक्सपेरिमेंट आया इससे हमारे से पहले जो एक्सपेरिमेंट हुआ था बिल्कुल करेक्ट था, तो ये जो नियम है भाई मेंडल के द्वारा माने जाएंगे। तो इसको कहते हैं रीडिस्कवरी ऑफ मेंडल लॉज। कब आए? 1900 के अंदर, है ना। तो रीडिस्कवरी जो मेंडल लॉज जो है 1900 में पब्लिश हुई, तीन साइंटिस्ट हैं, याद रखेंगे आप। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं बता रहा हूं आपको, ये कई एग्जाम्स में आ चुका है। कार्ल कोरेंस, ठीक है ना, हुगो डी व्रीज, और इसके बाद तीसरे नंबर का है एरिक वॉन शैमार्क। क्या बात समझ में आ रही है आपको? कौन है? Erich von Tschermak. ये तीन साइंटिस्ट हैं इसके। कौन है? Erich von Tschermak. Carl Correns, Hugo de Vries, Erich von Tschermak के तीन साइंटिस्ट हैं। क्लियर? चलिए, तो कार्ल कोरेंस रहने वाले थे भाई जर्मनी के। कहाँ के? जर्मनी के रहने वाले थे। ये कहाँ के थे? हॉलैंड के थे, है ना। ये कहाँ के थे? हॉलैंड। अभी प्रेजेंट में नीदरलैंड हो गया ना, हॉलैंड को नीदरलैंड एक ही नाम है। ये ऑस्ट्रिया के रहने वाले थे। तो तीनों साइंटिस्ट अलग अलग कंट्री के थे, तीनों ने अलग अलग, है ना, प्लांट पर रिसर्च की थी और तीनों का जो कंक्लूजन वही आया था जो मेंडल का था। तो रीडिस्कवरी, ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि रीडिस्कवरी ऑफ मेंडल लॉज किसके द्वारा, तो तीनों साइंटिस्ट आपको याद रखना है। क्या सारी चीज समझ में आ गई? ये बताओ, हाँ या ना? समझ में आ गया सभी को? यस और नो? समझ में आ गया सभी को? हाँ या ना? बताएं भाई, समझ में आया? अरे कुछ तो बोलो, समझ में आ रहा है सभी को? ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये जो एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है। ये जो क्वेश्चन है ना, ये है ना, लॉ ऑफ हेरिडिटी इनहेरिटेंस किसने दिया भाई? मेंडल ने। कब दिए? 1866 में। इसके बाद मरने के 16 साल बाद, 1600 के अंदर, मरने के 16 साल बाद दोबारा से पब्लिश हुए rediscovery of Mendel laws, Carl Correns, Hugo de Vries, Erich von Tschermak के द्वारा ये प्रपोज किया। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये तो मान लो आना ही है आपके एग्जाम में, कंपलसरी है इस क्वेश्चन का आना, है ना, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़े। तो देखो ये है वो तीन साइंटिस्ट, ये तीन है मूर्तियां ये हैं। देखो ये कार्ल कोरेंस, ठीक है, ये देख रहे हैं आपको हुगो डी व्रीज, ये है एरिक वॉन शैमार्क, ये तीन साइंटिस्ट है ना। कौन कौन से? कार्ल कोरेंस है, और देखो ये हुगो डी व्रीज है, और ये कौन? Erich von Tschermak.
देखो रिडिस्कवरी ऑफ थ्री साइंटिस्ट कौन कौन से, कार्ल कोरेंस जर्मनी के रहने वाले थे, मक्का के ऊपर काम किया इन्होंने, है ना। कार्ल कोरेंस अभी फिर आ गए, जैसे हर अभी एक एग्जाम हुआ था हिमाचल एडीओ, हिमाचल प्रदेश के अंदर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर का, तो वहां ये क्वेश्चन आया था, हिमाचल एडीओ में क्वेश्चन आया था कि है ना incomplete dominance term is given by, incomplete dominance term किसने दी थी, इनकम्प्लीट डोमिनेंस आगे चल के हम पढ़ेंगे, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ठीक है ना, कौन सी इनकम्प्लीट डोमिनेंस। अब जो इनकम्प्लीट डोमिनेंस टर्म है, ठीक है ना, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ये कार्ल कोरेंस ने दिया था, ये क्वेश्चन आया था वहां। चलिए देखो हुगो डी व्रीज हॉलैंड के हैं, इन्होंने इवनिंग प्राइमरोज पर काम किया है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट साइंटिस्ट हैं ये दोनों भाई, ये ना, ये साइंटिस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट कि दुनिया में म्यूटेशन थ्योरी इसी ने दी है। म्यूटेशन टर्म जो है आपने सुना होगा, म्यूटेशन थ्योरी है, तो म्यूटेशन, म्यूटेशन थ्योरी ये सब किसने दिया है, यही भाई साहब ने दिए दोनों concept, mutation term, mutation theory ये हुगो डी व्रीज के द्वारा दिए गए थे। एरिक वॉन शेमार्क ऑस्ट्रिया के रहने वाले थे, इन्होंने भी अलग अलग प्लांट्स के ऊपर वर्क किया है। तो तीनों साइंटिस्ट के नाम आप याद रखो, रिडिस्कवरी ऑफ मेंडल, इन दोनों के तो या, और आगे चल के हम म्यूटेशन पढ़ेंगे तो म्यूटेशन में फिर आएगा। <clears throat> अरे मेंडलिज्म तो आगे डेफिनेशन, मेंडलिज्म का मतलब मेंडल ने जो रिसर्च की, डिस्कवरी की, पब्लिश किया, वो सब मेंडलिज्म है, जो भी उसने काम किया वो सब मेंडलिज्म होता है ना। चलिए the credit for, the credit for discovery of Mendel है ना गोज टू थ्री, लिखा ना, the credit for rediscovery of Mendelism. भाई मेंडलिज्म की जो है, मेंडल के लॉ की रीडिस्कवरी का क्रेडिट किसको जाता है, इन तीन साइंटिस्ट को जाता है। अब देखो मोस्ट इंपोर्टेंट, अगर आपसे कोई पूछता ना जेनेटिक्स में लॉ ऑफ इनहेरिटेंस कितने हैं, अगर आपसे कोई ऐसा पूछता है कि लॉ ऑफ इनहेरिटेंस कितने हैं, दो या तीन, बताओ कितने नियम है लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, कितने हैं लॉ ऑफ हेरिडिटी या इनहेरिटेंस, कितने नियम है मेंडल के, दो या तीन? अरे मेंडल ने कितने नियम दिए थे, दो या तीन? लॉ ऑफ हेरिडिटी कितने हैं बताओ, दो हैं या तीन है बताएं। लॉ ऑफ हेरिडिटी जो है वो कितने हैं, दो हैं या तीन है? लॉ ऑफ हेरिडिटी कितने हैं, दो हैं या तीन है बताएं। तो आंसर दो है। कितने, दो। कौन कौन से, एक होते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, याद रखना, एक होता है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, कौन होता है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, और दूसरा होता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट, ठीक है ना, ये दो ही होते हैं, इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट। क्लियर, ये दो ही नियम है। कितने नियम है, दो, law of segregation, law of independent assortment, खाली ये दो ही नियम है, याद रखना, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन और law of independent assortment. Clear, law of segregation है, लॉ ऑफ, ये दो हैं। बोला सर हमने तो तीन पढ़े थे कहीं, लो दो है ना, कंक्लूजन तीन है, मेंडल के जो कंक्लूजन है ना वो तीन है। कंक्लूजन याद रखना, कंक्लूजन तीन है, निष्कर्ष। पहला निष्कर्ष है law of dominance. Law of dominance कोई लॉ नहीं है, लॉ ऑफ डोमिनेंस एक निष्कर्ष होता है।
ठीक है, लॉ ऑफ डोमिनेंस क्या है? एक निष्कर्ष है। दूसरे नंबर पे यही आएगा, जहां तीसरे नंबर पे यही आएगा, ठीक है। ये तो लॉ ऑफ डोमिनेंस हो गया, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन हो गया, law of segregation, law of segregation हो गया, और law of independent assortment, law of independent assortment, clear, law of independent assortment, clear है बताओ यहाँ तक। तो ये तीन तो है कंक्लूजन, दो है नियम, याद रखना हमेशा। मेंडल के लॉ ऑफ इनहेरिटेंस है दो और नियम है तीन। नियम कितने हैं भाई? नियम है तीन। ठीक है, यस और नो बताओ, यहाँ तक क्लियर है सभी को, हाँ या ना? मेंडल ने, है ना, मेंडल ने जो स्टडी की किसके ऊपर? मटर के ऊपर। मेंडल ने किस पर स्टडी की भाई? पी प्लांट पर। मेंडल ने जो स्टडी की थी पी प्लांट पर, कितने कैरेक्टर? पी प्लांट के सेवन कैरेक्टर पर, है ना, पी प्लांट के सेवन कैरेक्टर पर स्टडी की है ना। पी प्लांट के कितने कैरेक्टर पर स्टडी की है? तो याद रखना सेवन कैरेक्टर पर। क्लियर है सभी को, समझ में आ गया ना? चलिए, तो मेंडल ने जो पी प्लांट पर स्टडी की सेवन कैरेक्टर के, तो कौन कौन से सेवन कैरेक्टर देखो, कौन कौन से वो सेवन कैरेक्टर हैं जिस पर मेंडल ने स्टडी की है। देखो सेवन कैरेक्टर वो कौन कौन से, ठीक है, इनका नाम जरूर याद रखना। Mendel work, Mendel study seven character, seven pair of contrasting, contrasting मतलब अपोजिट, जैसे लेंथ ऑफ प्लांट, पहले कैरेक्टर का नाम है प्लांट की लंबाई, लेंथ ऑफ प्लांट, ठीक है। तो लेंथ ऑफ प्लांट का देखो डोमिनेंट फॉर्म क्या है, टोल, रिसेसिव फॉर्म ड्वार्फ, मतलब प्लांट या तो लंबा होगा या बोना होगा, ठीक है। सेकंड है फ्लावर पोजीशन, फ्लावर कहाँ है, एक्सियल है या टर्मिनल है। तीसरा सेपोपोड की फली कैसी होगी, पिचकी होगी या फूली, है ना, फली जो है इन्फ्लेटेड है या कॉन्स्ट्रक्टेड, मतलब फूली है या पिचकी है। इसके बाद कलर ऑफ पोड, फली कैसी है, हरी है पीली है, ग्रीन और येलो। इसके बाद कलर ऑफ पोड हो गया। इसके बाद देखो सेपोपोड, ठीक है ना, sorry shape of seed, seed कैसा है, राउंड है या रिंकल्ड है, ये डोमिनेंट फॉर्म है या रिसेसिव। अगर इनको याद नहीं करना चाहो कोई बात नहीं, ये एग्जाम में नहीं आएंगे, एग्जाम में तो सिंपल इतना आएगा, सेवन कैरेक्टर पर स्टडी की थी, ठीक है। कलर ऑफ कोटिलेडन्स है, कलर ऑफ कोटिलेडन्स है तो याद रखना कलर येलो और ग्रीन, और कलर ऑफ फ्लावर जो है वॉयलेट और व्हाइट। क्लियर है? इन दोनों थोड़ा डिफरेंस याद रखना यहाँ पर किस किस का, ये जो है ना कलर ऑफ पोड है, देखो कलर ऑफ पोड है ग्रीन और येलो, लेकिन यहाँ पर जो कलर ऑफ कोटिलेडन लिखा है ना ये येलो और ग्रीन लिखा है, अपोजिट लिखा है इसके जस्ट। वैसे कैरेक्टर याद मत करना इतना, है ना, रटना समय नहीं है आपके पास, ये एग्जाम में नहीं पूछे जाते समान, हाँ एग्जाम में ये आएगा, ये ये क्या है देखो ध्यान से सुनने, ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि है ना, क्वेश्चन ही लिख लो सीधा तुम, तो क्या क्वेश्चन आएगा, Mendel study seven pair of character on pea plant which is located on how many chromosome, ऐसे क्वेश्चन आएगा कैसा कि Mendel है ना, seven pair of character, seven pair of character, ठीक है ना, seven pair of character on pea plant, pea plant which is located on, which is located on how many chromosome. ये जो सात कैरेक्टर थे ना, कितने क्रोमोसोम पर प्रेजेंट थे, हाउ मेनी क्रोमोसोम, ये जो सात कैरेक्टर थे ना, ये कितने कितने क्रोमोसोम पर प्रेजेंट थे, सात क्रोमोसोम, जो सात कैरेक्टर जो है कितने क्रोमोसोम पर, तो ये आंसर है इसका चार, चार क्रोमोसोम पर ये सारे कैरेक्टर जो सात है चार ही पर, कौन कौन से थे याद रखना, वन, ठीक है ना, फिफ्थ वन है, फोर्थ है, फिफ्थ है और सेवंथ है, क्लियर, ये चार, वन फोर्थ फाइव और सेवन, ये चार, चार देखो क्या होते हैं। अब आपके दिमाग में बोला सर ये क्या बता दिया तुमने, हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा। देखो क्या मेंडल में, मेंडल में टोटल क्रोमोसोम कितने होते हैं, बोले सर चौदह। मेंडल में टोटल कितने क्रोमोसोम है, चौदह, ठीक है। मेंडल में कितने क्रोमोसोम है, चौदह क्रोमोसोम है, ठीक है ना। अब इन चौदह में से chromosome number first, chromosome number fourth, chromosome number five और सेवन, ये जो कैरेक्टर है ना, सिर्फ इन्हीं क्रोमो, जो मेंडल ने स्टडी, जो कैरेक्टर स्टडी किए थे वो इन्हीं कैरेक्टर क्रोमोसोम पर थे। जैसे पहला और जो ये जो पहले तीन कैरेक्टर है ना, ये क्रोमोसोम नंबर चार पर प्रेजेंट थे, ठीक है ना। ये वाला क्रोमोसोम नंबर पांच पे था, ये क्रोमोसोम नंबर सात पे था, ये दोनों है ना क्रोमोसोम नंबर एक पे थे। तो मेंडल में चौदह क्रोमोसोम होते हैं भाई, हजारों लक्षण है और कैरेक्टर और, और भाई यही थोड़ी कैरेक्टर है, हजारों कैरेक्टर है। मेंडल ने सात कैरेक्टर की स्टडी की थी, ठीक है, सात कैरेक्टर की स्टडी की थी, साथ ही जो कैरेक्टर थे इन चार क्रोमोसोम पर प्रेजेंट थे। याद रखना किस किस पर, वन फोर फाइव सेवन। ये समझो ऐसी कोई बस है जिसमें चौदह सीटें हैं, उसमें से सात व्यक्ति बैठे हैं, तो तीन व्यक्ति कहाँ बैठे थे, चार नंबर की सीट पर, एक व्यक्ति बैठा पांच नंबर की सीट पर, दो व्यक्ति बैठे एक नंबर की सीट पर, एक व्यक्ति बैठा सात नंबर की सीट पर, बाकी सीटें खाली है समझो। बाकी सीट पर और कुछ होगा, ठीक है, कुछ सामान रखा होगा। तो आपसे एग्जाम में क्या पूछेंगे, मेंडल ने जो सेवन पेयर ऑफ कैरेक्टर की स्टडी की थी वो कितने क्रोमोसोम पर प्रेजेंट थे, तो चार क्रोमोसोम पर प्रेजेंट थे। कितने, चार क्रोमोसोम। याद रखेंगे यहाँ तक सभी बताओ कितने क्रोमोसोम पर प्रेजेंट थे, तो आंसर चार क्रोमोसोम पर प्रेजेंट थे। <clears throat> बताएं, ये लिखा यहाँ पर है ना, यहाँ पर लिख दिया, ये देखो दिस कैरेक्टर प्रेजेंट हो ना, वन वन फोर्थ लिखा है, कितने, तो आंसर है चार, बिल्कुल चार पर प्रेजेंट थे। ये याद रखना कौन कौन से, चार क्रोमोसोम, वन फोर फाइव सेवन, ये बस इतना याद रखना है इसमें। ये वाली जो डेफिनेशन है, यहाँ पर एक डेफिनेशन लिखी है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम्स के लिए, यह most important question for exam, ठीक है। क्या इंपॉर्टेंट है ये, मोस्ट इंपोर्टेंट फॉर एग्जाम। क्या है इंपॉर्टेंट, प्लियोट्रोपिक जीन क्या होती है, प्लियोट्रोपिक जीन तो ऐसी जीन जो एक से, देखो सामान्य तौर पर वन जीन वन एंजाइम, पहले ध्यान से सुनो, एक जीन एक ही कैरेक्टर को कंट्रोल करती है भाई, एक जीन एक ही कैरेक्टर को कंट्रोल करती है। One gene one enzyme hypothesis है वीडल एंड टेटम के द्वारा, है ना, one gene one enzyme hypothesis है, one gene वन एंजाइम। तो वन जीन वन एंजाइम जो हाइपोथेसिस है ये वीडल एंड टेटम ने दी है। किसने? वीडल एंड टेटम ने। इसने बोला था कि एक जीन जो होती है एक ही कैरेक्टर को कंट्रोल करती है भाई, क्योंकि ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन, तो प्रोटीन आगे चल के फिनोटाइप बनाएगी, तो मतलब जीन से एक ही फिनोटाइप बनेगा, तो एक जीन एक ही कैरेक्टर को कंट्रोल करती है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि एक जीन जब एक से ज्यादा कैरेक्टर को कंट्रोल करने लगे, एक जीन जब एक से ज्यादा कैरेक्टर को कंट्रोल करने लगती है तो उसे बोलते हैं प्लेयोट्रोपिक जीन। क्या बोलते हैं? प्लेयोट्रोपी, ठीक है ना। नॉर्मली व्यक्ति की एक ही शादी होती है यार, लेकिन व्यक्ति भाई एक से ज्यादा पत्नियां ना रखने लगे, एक से ज्यादा अगर पत्नियां हैं उसको एक से ज्यादा, तो वो क्या है? प्लियोट्रोपी। बात समझ में आ गई क्या है? नॉर्मली एक जीन एक कैरेक्टर को कंट्रोल करती है, लेकिन जब जीन एक से ज्यादा कैरेक्टर को कंट्रोल करने लगती है तो हम प्लियोट्रोपिक जीन कहते हैं। क्या बोलते हैं? प्लियोट्रोपिक जीन। देखो gene which control more than one character लिखा है, ऐसी जीन जो एक से ज्यादा कैरेक्टर को कंट्रोल करती है उसे क्या बोलते हैं? प्लियोट्रोपिक जीन कहते हैं। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है ना, एक क्वेश्चन हजारों एग्जाम्स में आ चुका है अभी तक, आईबीपीएस से लेके नाबार्ड से लेके दुनिया भर के एग्जाम में आ चुका है ये तो, है ना, एसएससी सब में आता है ये क्वेश्चन, इतना फेमस है। प्लियोट्रोपिक जीन क्या होती है? जब एक जीन एक से ज्यादा कैरेक्टर को कंट्रोल करती है तो हम प्लियोट्रोपिक जीन कहते हैं। ठीक है, अगला एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, मेंडल को जो रिंकल्ड है ना, झुर्रीदार बीज प्राप्त हुए थे ना, वो किस एंजाइम की एब्सेंस के कारण मटर के अंदर, पी प्लांट के अंदर रिंकल सीड बनते हैं, झुर्रीदार बीज बनते हैं। देखो मेंडल स्टडीज रिंकल है ना, Mendel obtain wrinkle seed due to the absence of starch branching enzyme. Wrinkle seed है free sugar in more in the place of starch. देखो क्या होता है, ध्यान से सुनना, ये जो राउंड सीड है ना, एक राउंड सीड होते हैं और एक होता है रिंकल सीड। क्या है? रिंकल सीड, ठीक है ना, रिंकल। तो किस एंजाइम की एब्सेंस याद रखना, एस ये आ चुका है एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन भी कि मेंडल को वही किस एंजाइम की एब्सेंस के कारण रिंकल सीड ऑब्टेन हुए, तो कौन सा एंजाइम था? स्टार्च ब्रांचिंग एंजाइम। कौन सा एंजाइम? स्टार्च ब्रांचिंग एंजाइम। किस एंजाइम? तो स्टार्च ब्रांचिंग एंजाइम की अनुपस्थिति के कारण। किस एंजाइम की एब्सेंस के कारण? तो स्टार्च ब्रांचिंग एंजाइम की एब्सेंस के कारण क्या होता है? रिंकल सीड ऑप्शन होता है ना। ये रिंकल सीड में क्या होता है याद रखना, फ्री शुगर ज्यादा होती है। क्या होती है? Free sugar. देखो इस एंजाइम से क्या होता है, इस एंजाइम का काम क्या बोले सर? इस एंजाइम का काम होता है फ्री शुगर को स्टार्च में बदलना। इस एंजाइम का काम ये होता है कि जो शुगर होती है ना, ज्यादा ग्लूकोज बन गया है, इस शुगर को स्टार्च में बदलना। किसमें बदलना? प्लांट का स्टोर्ड फूड क्या होता है? स्टार्च। प्लांट का स्टोर्ड फूड क्या होता है भाई? स्टार्च होता है। यस, प्लांट का स्टोर्ड फूड क्या है? स्टार्च है। तो इस एंजाइम का काम होता है फ्री शुगर को स्टार्च में कन्वर्ट करना, बट ये एब्सेंट है तो भाई फ्री शुगर ज्यादा होती है, स्टार्च नहीं बन पाता, इसलिए सीड क्या होता है? रिंकल्ड हो जाते हैं। तो आप आपसे एग्जाम में पूछे कि पी प्लांट के अंदर अगर है ना, पी प्लांट के अंदर रिंकल सीड ऑब्टेन होते हैं, पी प्लांट के अंदर अगर रिंकल सीड बनते हैं तो किसके कारण? तो आंसर स्टार्च ब्रांचिंग एंजाइम की एब्सेंस के कारण। क्लियर? चलिए यहां तक क्लियर है, बस इतना याद रखना, ये दो पॉइंट, इस पॉइंट को याद मत रखना, लास्ट वाले पॉइंट को पढ़ना भी मत आप, है ना, इसको मत पढ़ना, ये थोड़ा डीप है, आपको समझ नहीं पड़ेगा, इसलिए इसको मैं भी नहीं पढ़ा रहा ना। बस ये दोनों मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, ये वाला और ये वाला।
चलिए क्लियर, तो आज के लिए पर्याप्त है भाई। अगली अभी कितना हो रहा है टाइम, कितना हो रहा है अभी? सात बज के बीस है ना, आज के लिए पर्याप्त है इतना। कल आगे आगे पढ़ते हैं हम टेक्निक ऑफ मेंडल्स, ठीक है ना। डेढ़ घंटे की क्लास रहेगी पहली, अगली क्लास जो होगी अपनी अब है ना, कब स्टार्ट होगी? कल, मतलब कल सॉरी अभी क्लास होगी अगली प्लांट ब्रीडिंग की। आपको प्लांट ब्रीडिंग के लिए लेने का ना तो टाइम सुन लो है ना। अगली क्लास जो होगी अपनी, अभी कितना बज रहा है, सात बज के बीस है, है ना। तो मान लो चलो तुम बीस पच्चीस मिनट बाद टाइम लिख लो, आ रहा है ना, आप तो आठ बजे ही लिख लो कि अगली क्लास जो आपकी आठ बजे होगी है ना। थोड़ा मेरे को चाय वाय पीने जाना है, थोड़ा गले को रिलैक्स मिल जाएगा आठ से लेकर नौ तक, ठीक है ना। अगली क्लास ही होगी। आप तीन घंटे तो झेल ही नहीं सकते लगातार, है ना, इतनी कैपेसिटी नहीं और इस सब्जेक्ट को। हॉर्टिकल्चर की क्लास जो है ना, फिर अभी थोड़ा डिले करते हैं, ऐसी जेनेटिक्स पूरी हो जाएगी ना ब्रीडिंग, तो ये कंटिन्यू कर देंगे ना। जैसे ही ब्रीडिंग हो जाएगी ना तो ये सात या आठ लेक्चर में पूरी हो जाएगी, फिर अपन कंप्लीट कर लेंगे। नहीं मैं तीन तीन क्लास पढ़ाएँगे तो मेरा गला ही बंद हो जाएगा, सुबह तीन शाम को तीन में बंद हो जाएगा, फिर पढ़ा नहीं पाऊंगा, ठीक है। डेढ़ डेढ़ घंटे की दो क्लास रखेंगे, जैसे ये कंप्लीट होगी ना, डेढ़ डेढ़ घंटे की दो क्लास पर्याप्त है, आपका सिलेबस आराम से हो जाएगा ना, ठीक है भाई। आठ बजे कौन सा सब्जेक्ट, ब्रीडिंग चल रहा है ना अपने, ये पुराना ये ब्रीडिंग चल रहा है, प्लांट ब्रीडिंग, उसमें बैक क्रॉस मेथड हम पढ़ेंगे। प्लांट ब्रीडिंग की क्लास आप सभी लेने आना, क्योंकि पहले से चल रही है, अगली जब स्टार्ट होगी तो बहुत टाइम लगेगा, आप अभी से पढ़ना चालू करना है उसको, क्योंकि उसमें टाइम लगता है, रिवाइज करना आपको उसको। ये सब्जेक्ट तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो एग्रोनॉमी आपने भर भर के पढ़ रखी है, एग्रोनॉमी सॉइल साइंस, इन सब्जेक्ट को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, तो उनको है ना बार बार रिवाइज करना है इन सब्जेक्टों को, ठीक है। चलिए plant breeding back cross method most important है। हाल ही अभी एमपी टेट एग्जाम में क्वेश्चन आया था इससे, एमपी टेट में बैक क्रॉस से, तो बैक क्रॉस मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखना है ना। अरे तुम जो लो, इंग्लिश वाले हिंदी क्लास लो, हिंदी वाले इंग्लिश लो, कोई दिक्कत नहीं है ना, सुबह आ जाना, ठीक है ना। जो क्लास चल रही है, जब तुमको दिखते चले लाइव क्लास है टिक कर दो, तुम तो दिन भर पढ़ो जब जब क्लास चल रही है, ठीक है ना। जब जब क्लास चले तब तक देख सकते हो। वो सभी को होता है, नंबर सो सभी को होता है यार, अब वो हटता नहीं है। सॉफ्टवेयर दुनिया में जितनी एप्लीकेशन चलती है सभी में सो होता है। एक बार मैं पूछूंगा अगर नंबर कैसे हटेगा, डिस्ट्रैक्शन तो होता है आपको नहीं, वो सभी को शो होता है। ये क्लास प्लस से जहां से मैंने एप्लीकेशन बनवाया है ना, हाँ वो ऐसे इधर कभी इधर जा रहा है, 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 लाइव में घूमता है वो, रिकॉर्डेड में नहीं घूमता शायद, रिकॉर्डेड में नहीं चलता वो, शायद लाइव में चलता है, इधर उधर घूमता है। मैं एक बार पूछ लूंगा टेक्निकल टीम से, क्लास प्लस वालों से, हट सकता है क्या? वैसे शायद नहीं हटता है, अधिकतर एप्लीकेशन में ऐसा फीचर लाइव में नहीं हटता है।
ठीक है, चलिए, ये सॉफ्टवेयर बनाने वाली कंपनी जो एप्लीकेशन, तो उनका ये है पूरा। ठीक है, इसकी पीडीएफ लेक्चर आपको है ना नौ नौ साढ़े नौ बजे बाद मिल जाएगी। क्लास होने के बाद जो है दोनों क्लास होने के बाद दोनों की लेक्चर पीडीएफ रिकॉर्डेड आपको मिल जाएगी, तो आप बिल्कुल रिवीजन करें। तो आप ये बताएं समझ में आया भाई, जो पहली बार लेक्चर पढ़ रहे हैं जेनेटिक्स, जो पहली बार जेनेटिक्स पढ़ रहे हैं, समझ में आ रहा है? लाइव का रिकॉर्डेड, हाँ जल्दी करेंगे, नौ बजे के बाद होता है ना यार, वो रिकॉर्ड होके आता है, फिर जब मैं फ्री होऊंगा तो मैं तो अपलोड करूंगा। तो जो पहली बार पढ़ रहे हैं उनको समझ में आ रहा है चीज़ें? टेस्ट डालेंगे, थोड़ा पढ़ा लें, कल मेरे को टाइम ही नहीं मिल पाया, टेस्ट में अपलोड कर दूंगा जल्दी जल्दी, आप पढ़ लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना पूर्वी। तो जो टेस्ट मिलेगा वो जेनेटिक्स ब्रीडिंग का कंबाइंड एक्चुअली, उसको अलग करना था मेरे को, तो जेनेटिक्स ब्रीडिंग के साथ मिल जाएगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपको। ठीक है, चलिए ओके।